Hello and welcome back dear students to Unacademy JEE channel. I am Sameer Chincholikar, your mathematics mentor, and this is JEE Live Daily 3.0, जहां पर आज हमारा लेक्चर नंबर 5 रहेगा परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन का। हम यहां पर आज बच्चों बहुत ही इंटरेस्टिंग चीजें सीखने वाले हैं, bundle method and gap method. हम यहां पर काउंटिंग की अलग-अलग टेक्निक सीखना चाह रहे हैं बच्चों इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर। जैसे कि इसके पहले हमने गैप मेथड के बारे में पढ़ा था, हमने एडिशन एंड मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल के बारे में पढ़ा था, हमने यहाँ पे सिलेक्शन के लिए एनसीआर और अरेंजमेंट के लिए एनपीआर फॉर्मुलेस का डिस्कशन किया था, और भी कई सारी इंटरेस्टिंग चीजें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं हमारे प्रीवियस लेक्चर्स में। लेकिन आज के यहाँ पर जो डिस्कशन है ये आपको JEE Main JEE Advance के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में फर्दर हेल्प करेगा। सो मेक श्योर कि आप यहाँ पर सेशन को अच्छे तरीके से देखें। आप अगर Unacademy JEE चैनल के ऊपर नए हैं तो मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पर आपके साथ में इंडिया की टॉप टीम ऑलरेडी कनेक्टेड है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में। आपको यहाँ पर लाइव लेक्चर्स के थ्रू ट्रेन किया जा रहा है। आप यहाँ पर अगर रेगुलर रहेंगे तो आपको JEE Main JEE Advance दोनों ही पेपर के लिए बहुत अच्छा सपोर्ट मिलेगा। बस आपको यहाँ पर अपने साइड से क्या करना है, डेडिकेटेड एफर्ट्स लगाने हैं और प्रैक्टिस जारी रखनी है। आप अगर यहाँ पे प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपका कंफर्ट लेवल, आपका स्पीड, आपका एक्यूरेसी साइड बाय साइड यहाँ पर इंप्रूव होते रहेगा। लेकिन लर्निंग के लिए आप पूरी तरह से डिपेंड कर सकते हो on this YouTube channel which is Unacademy JEE. आपको अगर यहाँ पर पता नहीं है तो हम, हमने यहाँ पर बच्चों आपको दो बार ऑलरेडी JEE के लिए पढ़ाया हुआ है, लाइव क्लासेस के थ्रू ही पढ़ाया हुआ है, और इसलिए यहां पर इस पर्टिकुलर सीरीज का नाम है jee live daily 3.0, जहां पर हम तीसरी बार आपके साथ में डिस्कशंस कर रहे हैं। अगर आपको पुराने डिस्कशंस देखने हैं या फिर आ, कोई टॉपिक आपने अगर 3.0 सीरीज के भी अगर मिस कर दिए हैं, then live daily dot M E slash JEE एक लिंक हमने क्रिएट किया है। इसके ऊपर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स का पूरा कंटेंट ऑलरेडी आपके पास में मौजूद है, आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं अपने लर्निंग के लिए। और जो बच्चे यहाँ पर रेगुलरली लाइव क्लासेस अटेंड कर रहे हैं उनको ज्यादा फायदा क्यों हो रहा है, क्योंकि उनका शेड्यूल एक बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे सेट हो चुका है। That is very very important when you are studying through online medium कि आप यहाँ पे अपने शेड्यूल के साथ में गड़बड़ ना करें। अगर आपको लगता है कि हम यहाँ पे एक रात में बैठ के सारे देख लेंगे तो अच्छी बात है, but don't push it to towards the end of the week कि हम यहाँ पे हाँ हफ्ते भर तक आराम करते हैं, फिर एंड में एक हफ्ते का जो पूरा पूरा लेक्चर है एक साथ बैठ के देख लेंगे। That should not be done. अगर आप ये कर रहे हो तो बहुत गलत बात है। आप यहाँ पे पहले मेहनत करो, बाद में बचे हुए समय में आप यहाँ पर जो है अपना जो है टाइम किस तरह से स्पेंड करते हैं वो तो आपके ऊपर डिपेंड करेगा। लेकिन आप बच्चों फर्दर हमारे साथ में कनेक्टेड रहिए on Telegram channel also. Telegram channel के ऊपर भी आप यहाँ पे इंटरेक्शन कर सकते हैं सभी के साथ में। आप यहाँ पर मेरी प्रोफाइल को भी फॉलो कर सकते हो ऑन Unacademy App. Unacademy App के बारे में भी आए सारे बच्चों को पता होना चाहिए, क्योंकि हमें यहाँ पे सीखने के लिए जहां से भी मिल रहा है वो सारे रिसोर्सेस अगर हमें पता हो तो हम यहाँ पर डिसाइड कर सकते हैं कि हम यहाँ पे और किस तरीके से अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाएंगे। तो अनअकैडमी ऐप के ऊपर बच्चों आपकी कई सारी फ्री क्लासेस भी होती हैं और अगर आप यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पे अवेलेबल है। सब्सक्रिप्शन के साथ में आपको फुल लेंथ बैचेस ज्वाइन करने के लिए मिलता है, विच इज प्रीटी अमेजिंग, क्योंकि आप अगर एक बैच ज्वाइन करते हो तो आपको जो है उसके साथ में टेस्ट सीरीज, उसके साथ में डाउट क्लियरिंग सेशंस, इंटरेक्टिव सेशंस सारे के सारे मिलते हैं। मटेरियल के साथ में आप यहाँ पर डाउनलोड करके उनको अच्छे तरीके से सॉल्व कर सकते हो, तो एक पूरा इकोसिस्टम आपको मिल जाता है। So that's why we recommend this particular platform to all our students. और आपको यहाँ पर पता होगा कि इंडिया के सभी टॉप एजुकेटर्स एक साथ आपको यहाँ पर मिल रहे हैं और आप सभी की बैचेस में एनरोल कर सकते हो। नंबर ऑफ बैचेस एनरोल करने के ऊपर यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। आप यहाँ पर चाहते हो तो मल्टीपल एजुकेटर्स से भी यहाँ पर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स पढ़ सकते हो। हालांकि सजेस्टेड ये है कि आप अपना बेस्ट पॉसिबल कॉम्बिनेशन सिलेक्ट करके उन्हीं एजुकेटर्स को फॉलो करते रहें। लेकिन अगर आपके इसमें ऑप्शन होगा तो आप सोचोगे कि कितना बेहतर आपके लिए ये प्लेटफॉर्म बन जाएगा, क्योंकि आप अगर यहाँ पे ऑफलाइन मोड की बात करते हो तो ऑफलाइन मोड में आपके पास में यहाँ पे किसी एक इंस्टीट्यूट का कोई सा एक बैच जो है प्रोवाइड किया जाता है। उस बैच में जितने एजुकेटर्स है उतने ही एजुकेटर्स की आप हेल्प ले सकते हो अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाने में। लेकिन यहाँ पर आप मल्टीपल एजुकेटर्स के साथ में कनेक्टेड हो, उनके गाइडेंस के अंडर हो, तो यहाँ पर रिजल्ट मेरे ख्याल से इसी वजह से काफी अमेजिंग आए भी हैं। अमया ने तो यहाँ पर जो है बच्चों टॉपर ऑफ टॉपर्स बन के दिखा दिया है। ब्रतिन ने भी यहाँ पे हंड्रेड परसेंटाइल स्कोर करके दिखाई JEE Main में, and JEE advance is yet to come. तो मुझे लगता है कि वहां पर भी जो है रिजल्ट काफी अच्छा आएगा। नेक्स्ट हमारा जो संडे होगा उसके अंदर ये यही बच्चे बेसिकली अपना JEE एडवांस का पेपर देने वाले हैं। सो अगर कोई देख रहा है तो all the best to those students. हम आपके साथ में यहाँ पे मोटिवेशनल वीडियोस भी करते रहते हैं, गाइडेंस वीडियोस भी करते रहते हैं। आई होप उनसे भी आपको काफी हेल्प मिलता होगा। बट नॉनदलेस ये जो हमारे एकेडमिक सेशन ये सबसे ज्यादा हेल्पफुल है। आप बच्चों यूट्यूब के बाद अगर एक स्टेप ट्रांजिशन कर रहे हैं तो आप यहाँ पे अनअकैडमी के ऊपर प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के साथ में जुड़ सकते हैं। SAMEERLIVE के साथ में आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी मिलेगा। And with that basic information and this one important information कि यहाँ पे प्राइसेस थोड़े से चेंज होने वाले हैं, let us begin our discussion with the homework question which I gave in my last class. Last class हमारी काफी इंटरेस्टिंग थी। आई होप सारे बच्चों ने उस क्लास को देखा है। हमने वहां पे चेस बोर्ड प्रॉब्लम्स और ज्योमेट्री प्रॉब्लम्स का डिस्कशन किया था, ठीक है। So that class was very similar to a JPP session, है ना, जहां पर जेपीपी सेशन में मोस्ट ऑफ द टाइम हम यहाँ पे क्वेश्चंस का ही डिस्कशन करते हैं, उसके अंदर कोई नए कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ाए जाते हैं। वैसे हमारा जो पिछला लेक्चर था लेक्चर नंबर फोर, उसके अंदर बेसिकली लेक्चर थ्री का ही नॉलेज का हमने फर्दर जो है एप्लीकेशन देखा था कि सिलेक्शन कैसे करते हैं, और उनमें से ही एक सवाल ये था, काफी इंटरेस्टिंग सवाल है और कुछ बच्चों ने इसकी गड़बड़ आंसर भी दिए हैं पिछले लेक्चर के कमेंट सेक्शन में, तो उन बच्चों ने यहाँ पर इसको बहुत अच्छे तरीके से देखना चाहिए। But I am pretty happy कि यहाँ पे कुछ बच्चों ने सही आंसर भी दिए हैं। क्वेश्चन देखें यहाँ पर सारे बच्चे जिन्होंने यहाँ पे इसके पहले सवाल नहीं देखा एक बार पढ़ लें। Find the number of ways of keeping two identical rooks on an eight cross eight chess board so that they are not in adjacent squares. अब एडजेसेंट स्क्वायर्स का मतलब भी उसने बहुत क्लियरली बताया हुआ है। Two squares are adjacent when they have a common side. इसका मतलब क्या है, ये जो दो आपके स्क्वायर्स हैं।
ये एक्चुअली एडजेसेंट नहीं है, ये जो बेसिकली यहाँ पे एक सिंगल वर्टेक्स शेयर कर रहे हैं, सिंगल वर्टेक्स शेयर करने वाले जो आपके स्क्वायर्स हैं वो एडजेसेंट नहीं है। एडजेसेंट किसको इसने बोला है? Two squares are adjacent when they have a common side. इसका मतलब क्या है, अगर आप यहाँ पे, अ, इमेजिन करना चाहते हैं then maybe this combination has a common side, इसलिए आप यहाँ पे इन दोनों का सिलेक्शन को क्या कह सकते हो, इन दोनों के सिलेक्शन को आप यहाँ पे बेसिकली एडजेसेंट स्क्वायर्स का सिलेक्शन कह सकते हो। ठीक है, क्लियर हुआ? तो यहाँ पे हमें क्या ढूंढना है वो क्लियर हुआ हमें कि हमें यहाँ पे अपने रुक्स को इस तरीके से रखना है कि वो एडजेसेंट स्क्वायर्स में ना हो। अब यहाँ पर एडजेसेंट स्क्वायर्स ढूंढना मेरे ख्याल से ज्यादा आसान काम है, समझ रहे हो? यहाँ पे एडजेसेंट स्क्वायर्स ढूंढना ज्यादा आसान काम है, तो हम वो कर लेते हैं और वो जितने भी केसेस आएंगे हम यहाँ पे कोशिश करते हैं कि हम अगर एडजेसेंट स्क्वायर्स में रखना चाहते हैं तो कितने तरीके से रख सकते हैं। Let us try to attempt question in this direction. और फिर हम क्या बोलेंगे, नहीं ये तो ये तो नहीं पूछा था, इसका अपोजिट पूछा था। तो टोटल में से ये वाले केसेस अगर हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे जहां पे एडजेसेंट स्क्वायर्स में रखे जा सकते हैं रुक्स, अगर वो टोटल में से सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो मेरा करेक्ट आंसर फिर वहां से निकल कर आना चाहिए। Yes, is everybody okay with this idea? Is everybody okay with this idea? Yes, 1904 इसका answer. Yes, 1904 is the right answer for this question. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सो uh, यहाँ पर two cross seven C one and eight C one. Okay, so बहुत ही अमेजिंग तरीके से यहाँ पर आंसर लिखा हुआ है। एक और यहाँ पे विजुअलाइजेशन मैं आपको देना चाहता हूँ, है ना, वो वाला विजुअलाइजेशन भी काफी अच्छा लगेगा हमें आपको अलॉन्ग विद अदर स्टूडेंट्स। ठीक है, देखो यहाँ पर हम कैसे इमेजिन कर रहे हैं। देखो आपके पास में यहाँ पे जो है टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर्स निकालने का तो मेरे ख्याल से काफी आसान तरीका है। देखो हमारे पास में दो एडजेसेंट स्क्वायर जब यहाँ पर बोला जा रहा है तो यहाँ पे वैसे इसने स्क्वायर का साइज नहीं बोला, लेकिन हमें अगर एक रूक रखना है तो हम वन क्रॉस वन वाला स्क्वायर पे रखेंगे, राइट। तो यहाँ पे इसने जो है इसलिए वन क्रॉस वन या टू क्रॉस टू इस तरह का कोई साइज मेंशन नहीं किया, because it is well understood कि हम यहाँ पे अगर स्क्वायर देख रहे हैं तो सबसे छोटे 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 वो ब्लैक और व्हाइट स्क्वायर जो है उनका यहाँ पे काउंट है जो यहाँ पे सिक्सटी फोर होते हैं। ठीक है, अब मुझे क्योंकि दो आइडेंटिकल रूक्स रखने हैं, ठीक है, तो मैं पहले क्या करूंगा, मैं उनमें से ही कोई 64 अवेलेबल में से दो स्क्वायर्स का सिलेक्शन करूंगा और सिलेक्ट करने पर उनके ऊपर वो दोनों रुक्स रख दूंगा। लेकिन अब ये तो टोटल नंबर ऑफ केसेस हो गए, इसके अंदर ऐसा हो भी सकता है कि हमारा सिलेक्शन अच्छा निकला, है ना। लेट से मैंने एक यहां पे सिलेक्ट कर लिया, एक यहां पे सिलेक्ट कर लिया, तो ये एडजेसेंट नहीं है, ये मेरे केस के साथ में एग्री कर रहे हैं। लेकिन अगर मैंने एक यहां पे सिलेक्ट कर लिया तो क्या होगा, तो ये मेरे केस के साथ में डिसएग्री करेंगे। तो अभी तो हमने यहाँ पे इन दोनों को ही काउंट कर लिया है। 64 में से कोई से भी दो अगर आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो तो उनके ऊपर रुक आप रख दोगे, ठीक है। फिर बाद में आपको पता चलेगा कि आपने सही किया या गलत किया, ठीक है। तो इस काउंट में आपके पास में सही वाले केसेस भी हैं और रॉन्ग वाले केसेस भी हैं। तो हम यहाँ पर इसको बेसिकली क्या बोल रहे हैं, तो टोटल नंबर ऑफ वेज।
अब यहां पर हम बेसिकली जो एडजेसेंट स्क्वायर्स का सिलेक्शन है उसका डिस्कशन यहां पे करना चाहते हैं, ठीक है। Now let us look at this idea, let us try to understand कि ये आइडिया कैसे हमारा काम कर रहा है। हम यहां पर सबसे पहले देख सकते हैं कि हमारे पास में तीन अलग-अलग टाइप के स्क्वायर्स हैं as far as selection of adjacent squares is concern. हमारे पास तीन अलग-अलग टाइप के स्क्वायर्स हैं। जैसे कि एक टाइप ऑफ स्क्वायर ये वाला है, जहां पर आप अगर कॉर्नर वाले स्क्वायर को पकड़ते हो तो उसके एडजेसेंट आपको दो स्क्वायर्स नजर आते हैं। This is true for all the corners. देखो यहां पे ध्यान से, इस कॉर्नर पे भी आपको दो एडजेसेंट स्क्वायर्स नजर आएंगे, इस कॉर्नर पे भी आपको दो एडजेसेंट स्क्वायर्स नजर आएंगे और इस कॉर्नर पे भी आपको दो एडजेसेंट स्क्वायर्स नजर आएंगे, ठीक है। तो ये जो चार आपके स्क्वायर्स हैं, जो कॉर्नर वाले स्क्वायर्स हैं, वो एक जैसा बिहेवियर प्रोड्यूस कर रहे हैं। अगर मैं यहां पे कॉर्नर वाले साइड को इंक्लूड करके, कॉर्नर वाले स्क्वायर को इंक्लूड करके अगर एडजेसेंट स्क्वायर्स काउंट करना स्टार्ट करूं तो मेरे पास में कितने केसेस बनेंगे? एक एडजेसेंट स्क्वायर ये वाला, फिर एक ये वाला, दो हो गए, तीन चार पांच छह सात आठ, हमारे पास में आठ ऐसे पेयर्स बनेंगे। ये सुनो, पहले क्वेश्चन को समझते हैं यहां पर हम कैसे इसको क्रैक करने वाले हैं, ठीक है। तो हमें यहां पर समझ में आया कि यार एडजेसेंट स्क्वायर्स के सिलेक्शन में ये जो कॉर्नर वाले हैं वो इस तरीके से बिहेव करते हैं। Now let us look at another scenario which is on the edge. अगर आप यहां पे किसी एज के ऊपर लोकेटेड स्क्वायर को देखते हो, ठीक है, तो ये अपना बिहेवियर थोड़ा सा शिफ्ट करता है, चेंज करता है। इसके पास में बेसिकली एडजेसेंट स्क्वायर्स तीन हैं। This is different from what was happening at the corners. और अगर आप यहां पे बीच वाले किसी को पकड़ते हो तो उसका बिहेवियर फर्दर अलग है। अगर मैं इस पर्टिकुलर पोजीशन को पकड़ता हूं कहीं सेंटर में, तो इसके एडजेसेंट में मुझे यहां पे अभी चार स्क्वायर्स नजर आ रहे हैं। मतलब उसको अगर मैं लेकर अपने एडजेसेंट स्क्वायर्स का सीन क्रिएट करना चाहूं, केस क्रिएट करना चाहूं, तो मेरे पास में चार आएगा, एक के लिए चार आएगा। एक स्क्वायर को पकड़ के मेरे पास में चार पॉसिबल कॉम्बिनेशंस बनेंगे। यहां तक सही है, यहां तक आइडिया सही है, ठीक है। अब यहां पर हम देखते हैं कि हम टोटल वेज कैसे काउंट कर सकते हैं, ठीक है। तो मतलब यहां पर एडजेसेंट स्क्वायर्स का सिलेक्शन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं कह रहा हूं कि देखो आपके पास में टोटल कॉर्नर्स कितने हैं, चार हैं। आपके पास में टोटल कॉर्नर्स कितने हैं, कॉर्नर वाले स्क्वायर्स कितने हैं, चार हैं। और हर एक कॉर्नर वाला स्क्वायर आपको दो अलग-अलग टाइप के सिनेरियोज जनरेट करके देता है, इसलिए हमने इंटू टू कर दिया, तो टोटल एट आ गया। जैसे कि आप यहाँ पे देख भी सकते हो ना, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ, ठीक है। इस तरह से हमने अलग-अलग काउंट किया था, ठीक है। ऑलराइट, उसके बाद मैं यहाँ पर जो है और एक फर्दर दूसरा सिनेरियो क्या देख सकता हूं, या तो मैं कॉर्नर की मदद से यहाँ पे एडजेसेंट स्क्वायर्स की काउंटिंग कर सकता हूं, या फिर मैं जो एज पे प्रेजेंट स्क्वायर्स हैं उनकी मदद से एडजेसेंट स्क्वायर्स सिलेक्ट कर सकता हूं। तो एज के ऊपर मौजूद कितने हैं, यहां पर मैं कॉर्नर्स को काउंट नहीं करूंगा, मेरे एज के ऊपर मौजूद जो है, जो बेसिकली यहां पे तीन एडजेसेंट स्क्वायर्स क्रिएट करते हैं, ठीक है, वो कितने हो सकते हैं, एक दो तीन चार पांच और छह। एक एज के ऊपर छह है, दूसरे के ऊपर भी छह होंगे, यहां पर भी छह होंगे, यहां पर भी छह होंगे, तो टोटल कितने हो जाएंगे हमारे पास में 24। हमारे पास में 24 ऐसे स्क्वायर्स होंगे जो तीन एडजेसेंट स्क्वायर्स रखते हैं, उनके पास तीन एडजेसेंट स्क्वायर्स हैं। तो अगर मैं यहां पे एडजेसेंट स्क्वायर्स का सिलेक्शन देख रहा हूं तो यहां पर मेरे पास में हर एक स्क्वायर तीन केसेस मुझे जनरेट करके देगा, तो इंटू थ्री, हर एक स्क्वायर मुझे तीन केसेस जनरेट करके देगा, इसलिए इंटू थ्री। और अगर मैं यहां पे इस तरह के ग्रीन वाले केसेस गिनने की कोशिश करूं तो ग्रीन वाला जो आपका यहां पे सिलेक्शन है वो बेसिकली यहां रहेगा, बिल्कुल बीच में, ठीक है, जहां पर हम एजेस को भी भूल गए हैं और कॉर्नर्स को भी भूल गए हैं। मतलब हमारे यहाँ पर जो चेस बोर्ड है वो ऐसा लग रहा है छोटा हो गया एकदम से, साइड से हमने कट कर दिया, तो सिक्स क्रॉस सिक्स का हमारे यहाँ पर अभी चेस बोर्ड बचा है, ठीक है। So that gives us basically thirty six, thirty six squares जो कौन सा बिहेवियर शो करते हैं कि किसी भी एक को अगर मैं देखूं तो यहां पे चार एडजेसेंट स्क्वायर्स मुझे प्रोवाइड करेंगे, तो इंटू फोर, ठीक है। तो एडजेसेंट स्क्वायर्स मैंने कैसे सिलेक्ट किए समझ में आया, तीन अलग अलग कैटेगरी के स्क्वायर्स को स्टडी करके मैंने यहाँ पे एडजेसेंट स्क्वायर्स सिलेक्ट किए हैं। अभी तो काफी अच्छा लग रहा है ये, है ना, लेकिन अगर हम थोड़ा सा भी अगर और सोचेंगे तो आपको यहाँ पे अभी फील होने लग गया होगा सर इसके अंदर रिपीटेशन नहीं होंगे, क्योंकि सर आपने यहाँ पर अभी बोला कि यहां पर ये वाला जो स्क्वायर है, है ना, अगर आप इसके एडजेसेंट देखते हो तो आप यहाँ पे तीन केसेस काउंट कर रहे हो। ये जो आपके तीन केसेस हैं इसमें एक केस सर ये वाला आप काउंट करोगे कि नहीं करोगे, मैं बोलूंगा हाँ बिल्कुल करोगे। फिर आप बोलोगे सर लेकिन जैसे कि आपने यहां पर एक रेड डॉट अभी ब्लैक के ऊपर बनाया वैसे ही आप यहां पर बनाओगे, है ना, और आप बोलोगे कि इसके एडजेसेंट भी तीन है, तभी तो आपने यहां पे एज पे जितने भी स्क्वायर्स मौजूद थे इंटू थ्री किया ना, एज पे जितने भी स्क्वायर्स मौजूद थे इंटू थ्री क्यों किया, because if I pick any one, इस 24 में से मैं किसी भी एक स्क्वायर को अगर सिलेक्ट करता हूं तो मुझे उससे तीन एडजेसेंट स्क्वायर्स बनाने का मौका मिलता है। लेकिन सर अगर आप ऊपर वाले को सिलेक्ट करोगे, है ना, ऐसा लॉजिक रहेगा ना आपका, आप क्या बोलोगे सर लेकिन अगर आप ऊपर वाले को सिलेक्ट करोगे और अब आप यहाँ पे अगर काउंटिंग इस तरह से करते हो कि एक एडजेसेंट ऊपर, एक एडजेसेंट लेफ्ट में और एक एडजेसेंट नीचे, तो जो अभी नीचे वाला केस काउंट करोगे तो ये तो ऑलरेडी काउंट हो चुका है, ये तो ऑलरेडी काउंट हो चुका है। आपने यहाँ पे नीचे वाले को जब इंपॉर्टेंस दिया था तो आपने ऊपर वाला केस ले लिया, और जब आप ऊपर वाले को इंपॉर्टेंस दे रहे हो तो आप नीचे वाले को भी काउंट कर रहे हो। तो क्या ऐसा हर बार आप ये गड़बड़ पकड़ सकते हो क्या मेरी? क्या आप हर बार ये गड़बड़ पकड़ सकते हो? I guess yes. देखो यहां पर मैंने अभी बोला कि मैंने इसको इंपॉर्टेंस दिया तो इसके आसपास चार हैं, तो यार अगर मैं इसको इंपॉर्टेंस दूंगा तो इसके आसपास भी चार आएंगे, लेकिन उसमें से एक ये वाला केस तो पहले ही हो चुका है ना, So for every for every combination you have counted it twice. अगर मैं यहां पर देखता हूं कि कॉमन साइड का यहां पर मेरे पास में कॉम्बिनेशन कैसे जनरेट होगा, तो आपको यहां पर बात शायद ज्यादा बेहतर तरीके से क्लियर होगी। जैसे कि मैं अगर यहां पे ये वाला ये वाला कॉम्बिनेशन पकड़ूं, एडजेसेंट वाला ये जो मैं कॉम्बिनेशन पकड़ूंगा, ठीक है, ये बेसिकली आपको पता है कितने बार काउंट होगा, ये दो बार काउंट होगा, क्योंकि जब मैं यहाँ पे ऊपर वाले को प्रायोरिटी देके काउंट करूंगा तो नीचे वाला एडजेसेंट है, और नीचे वाले को प्रायोरिटी देके काउंट करूंगा तो ऊपर वाला एडजेसेंट है। मतलब हम बेसिकली यहाँ पर ये सोच सकते हैं कि ये वाला एज क्योंकि दो अलग अलग स्क्वायर शेयर कर रहे हैं, इसीलिए ये दो बार काउंट होगा। वैसे ही अगर आप किसी हॉरिजॉन्टल वाले को पकड़ लो तो भी सेम लॉजिक है। जब मैं यहाँ पे बीच में एक एज कॉमन बोल रहा हूं तो इसके पर्सपेक्टिव से देखूंगा तब भी इसके साथ में राइट हैंड साइड में एक स्क्वायर एडजेसेंट है, तो यहां पर ये केस काउंट होगा, और इसके पर्सपेक्टिव से देखूंगा तो फिर से लेफ्ट में आपके पास में फिर से कॉमन है, इसलिए आप उस केस को दो बार काउंट कर रहे होंगे, and this is happening every time. तो आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा, आपको यहां पर इसको डिवाइड बाय टू करना पड़ेगा, ठीक है। When you divide by two this gives us our correct answer. ऐसा हो रहा है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे कॉर्नर वाले को भी अगर देखना चाहते हो तो देख लो, कॉर्नर वाले में क्या हो रहा है, अगर आप है ना बाकी दोनों तो मैंने डिस्कस कर दिए, ये वाला भी डिस्कस कर दिया, ये वाला भी डिस्कस कर दिया, ठीक है। कॉर्नर वाले को भी देख लो। ये जो मैं बेसिकली आपको बोल रहा था कि this could be one of the scenarios, this could be one of the scenarios, ये जो मैंने आपको बोला था यार, ये सिनेरियो जो है ऊपर वाले को मैं नीचे के साथ में देख रहा हूं तो कॉमन आ रहा है, लेकिन नीचे वाला भी तो मैं प्रायोरिटी देके कभी देखूंगा ना, तो नीचे वाले को जब मैं प्रायोरिटी दूंगा तो मैं बोलूंगा कि ये एज वाला है, इसलिए इसके पास में तीन पॉसिबिलिटीज हैं, एक पॉसिबिलिटी इधर, एक पॉसिबिलिटी इधर, लेकिन एक पॉसिबिलिटी ऊपर। अब ये तो पहले ही काउंट हो चुका था ना, वो वाला तो मैंने कॉर्नर की मदद से ऑलरेडी काउंट कर लिया था, ठीक है। तो हर एक सिनेरियो जो मैंने यहाँ पे बेसिकली लिखा था कि कॉर्नर की वजह से दो मुझे केसेस मिलेंगे, एजेस की वजह से मुझे तीन केसेस मिलेंगे, और बीच वाले स्क्वायर की वजह से मुझे चार केसेस मिलेंगे, हर एक बार मैंने डबल काउंटिंग कर ली। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सही करने के लिए इसको डिवाइड बाय टू करना पड़ेगा। ये एडजेसेंट वाला काउंट है, ठीक है, counting adjacent, counting adjacent squares, ठीक है। तो इसका आंसर देखो कितना आता है। अगर आप यहाँ पे कैंसिलेशन करोगे तो देखो आपका आंसर क्या बनेगा, यहाँ पर आपका टू से कैंसिलेशन हो जाएगा टू के साथ में, ये आपका हो जाएगा बारह और ये हो जाएगा आपका कैंसिलेशन के बाद में दो, ठीक है। तो आपका इसमें आएगा चार, छत्तीस और सेवेंटी टू, तो टोटल आपके इसमें कितना हो जाएगा एक सौ बारह। सो एक सौ बारह आपके पास में ऐसे स्क्वायर्स हैं या एक सौ बारह आपके पास में ऐसे कॉम्बिनेशंस हैं, एक सौ बारह आपके पास में ऐसे कॉम्बिनेशंस हैं जो बेसिकली यहाँ पे एडजेसेंट स्क्वायर्स आपको देते हैं। टोटल में से सब्ट्रैक्ट कर दो, आपका यहाँ पे आंसर आएगा, ठीक है। सो हमारा ओवरऑल आंसर क्या बनेगा यहाँ पे, sixty four C two minus एक सौ बारह, ठीक है। ये कितना होता है, sixty four into sixty three, sixty four into sixty three upon two minus एक सौ बारह। बस इसको कैलकुलेट करने की देरी है, आप इसको कैलकुलेट करो और झट से मुझे आंसर बताओ। होपफुली यहाँ पर आंसर आपका इसमें वन नाइन जीरो फोर आना चाहिए, जैसे कि बच्चे यहाँ पे लाइव चैट में बता रहे हैं, ठीक है। Now this logic might seem a bit difficult to comprehend, लेकिन आई होप यहाँ पर जब मैं बता रहा था तो आपको यहाँ पे बातें क्लियर हो रही होंगी। यस, क्लियर हो रहा है? हाँ जी। सौरिश मिस्तल वो आंसर मैच नहीं कर रहे हैं। हाँ, उसके अंदर मेरे ख्याल से आ, जो आंसर मैच नहीं कर रहा उसका डिस्कशन एक बार फिर से मैं कर लूंगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ऑलराइट, फाइनल आंसर की से आंसर मैच करवाना पड़ेगा उसका, सही बोल रहे हो आप, ठीक है। 1986, शिवम एक बार फिर से चेंज कर लो, अ, अपना चेक कर लो, आंसर चेक कर लो, ठीक है। ऑलराइट sir, work power energy का 2019 का लेक्चर डाउनलोड नहीं हो पा रहा है। uh, सूरज, ऐसे डाउनलोड के ऊपर हमने कभी भी रिस्ट्रिक्शन लगाई नहीं है, ठीक है। सो डाउनलोड होना चाहिए, I am not sure exactly क्यों है इशू, ठीक है। Downloadable because every video you can download and watch in watch it in app after you know you go offline also, है ना। मतलब आप यहाँ पे जब आपके आपको अगर ऐसा लगता है कि यार हमारे पास में स्टेबल इंटरनेट कनेक्शन रहता नहीं है, ठीक है, सो आप यहाँ पे डाउनलोड पे लगा दो, है ना, फिर आपका यहाँ पर जो है डाउनलोडेड वीडियो में से आप उसको देख सकते हो। तो ऐप के ऊपर तो ये फैसिलिटी जो है ऑलरेडी ऑन ही है, है ना, आप एक बार फिर से ट्राई कर लेना। Let us let us start our next discussion. I hope सारे बच्चों को लास्ट क्वेश्चन अच्छे तरीके से पता चल गया था कैसे करना है। बंडल मेथड का हम यहाँ पे डिस्कशन अभी बेसिकली यहाँ पे स्टार्ट करना चाहते हैं। नाम बड़ा आ, मतलब अजीब सा आपको लग रहा होगा, लेकिन जैसे हम यहाँ पर क्वेश्चन का पैटर्न आपके साथ में डिस्कस करेंगे आपको पता चल जाएगा कि इसका नाम बंडल मेथड क्यों है, ठीक है। हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर, बेसिकली हम चीजों को साथ में रखना चाहते हैं, ठीक है। सो बंडल बेसिकली कब बनाते हैं हम, है ना, अगर आपको बुक्स का बंडल बनाना है या फिर आपको पेन का बंडल बनाना है, ठीक है। सो बंडल बनाने के लिए आप क्या करते हो, बेसिकली उसको आ, किसी चीज से रैप कर देते हो, ठीक है, या आप सेलो टेप लगा दोगे या फिर आप उसके ऊपर लेट से उसको रस्सी से बांध दोगे, कुछ भी करके आप बेसिकली बंडल बनाना जानते हो, ठीक है। एक साथ पूरा बंडल मैंने परचेज कर लिया, हम ऐसा कहते हैं ना, हम बुक्स लेने गए थे, पूरा का पूरा हमने यहाँ पर जो है बंडल परचेज कर लिया, अब हम अपनी पढ़ाई स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चीजों को हम साथ में रख रहे हैं, बंडल के अंदर क्या होता है, चीजें साथ में रहती हैं, ठीक है। और इस पे बेस्ड आपको JEE Main JEE advance दोनों ही में ही सवाल ऑलरेडी आ चुके हैं और आगे भी पूरी तरह से चांसेस है कि आते रहेंगे, ठीक है, बिकॉज ये कोर मेथड्स है। Uh, हम जो है जैसे कि मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल, एडिशन प्रिंसिपल बिल्कुल कोर है ना काउंटिंग का, वैसे बंडल मेथड और यहाँ पे uh, जो गैप मेथड हम आगे चल के पढ़ेंगे आज के लेक्चर में, वो दोनों ही बहुत कोर मेथड्स हैं, तो इनके ऊपर तो आपको जरूरत पड़ी सकती है अपने सवाल को सॉल्व करते समय, ठीक है। तो समझते हैं यहाँ पर किस तरह के सवाल आएंगे, ठीक है। रेडी है सारे बच्चे? Everybody ready? Yes, alright. So the first question that we want to solve will will help us clear the idea, है ना, कि यहाँ पर कैसे चीजें वर्क करती हैं। तो एक लाइब्रेरी के अंदर बेसिकली आपके उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स की अलग-अलग नंबर की बुक्स हैं, है ना। मैथमेटिक्स की उस लाइब्रेरी में तीन बुक्स हैं, दो फिजिक्स की हैं और पांच केमिस्ट्री के हैं, which are to be arranged on a shelf. एक शेल्फ के ऊपर अरेंज करनी, ठीक है, बढ़िया बात है। हमें सिनेरियो क्लियर हो रहा है, सभी ने अपनी लाइफ में लाइब्रेरी जरूर देखी होगी, ठीक है। तो उसी लाइब्रेरी को आप इमेजिन करो, उसका एक शेल्फ है जो अभी खाली पड़ा है और आपको यहाँ पर जिम्मेदारी दी गई है कि आप यहाँ पे तीन मैथमेटिक्स, दो फिजिक्स और पांच केमिस्ट्री की बुक्स को उस शेल्फ के ऊपर अरेंज करके आओगे, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे कंडीशन क्या दी है, in how many ways these can be arranged such that all books of same subject are together.
All books are same subject, all books of same subject are together, बढ़िया बात है। मतलब ये मैथ्स की बुक, फिर ये आगे फिजिक्स, फिर आगे केमिस्ट्री, ऐसा हमें अलग से दिखना चाहिए, सब साथ में है, है ना। ऐसा नहीं कि बीच में जो है कचरा हो गया, फिजिक्स के बाद में केमिस्ट्री आ गई, फिर ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे उसने दो केसेस बना के दिए आपको, considering books of same subject are identical. Library है ना, तो लाइब्रेरी में बेसिकली आप गए तो आपको यहाँ पे तीन R D Sharma, same R D Sharma तीन कॉपीज उसकी नजर आ रही है, ठीक है। फिजिक्स में भी आप गए तो आपको एच सी वर्मा है ना, बिल्कुल तीन एक जैसी नजर आ रही है। केमिस्ट्री में भी आपको मॉरिसन बॉयड बहुत सारी नजर आ रही है, ठीक है। ऐसा कुछ सिनेरियो आप इमेजिन करो, सेम है, सब सब सेम है, ठीक है। ऑल राइट, तो अब क्या करें हम यहां पर ऐसे कुछ सोचेंगे कि क्योंकि हमें सेम सब्जेक्ट की बुक्स को साथ में रखना है तो फिर से बंडल में उनको डालने की कोशिश करेंगे, ठीक है। बंडल में डालने की कोशिश करेंगे, किसी बॉक्स में डालने की कोशिश करेंगे। तो यहां पर ऐसा कुछ लिख रहा हूं मैं हमारे अंडरस्टैंडिंग के लिए, एम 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 है ना, हमारे पास में तीन मैथ्स की बुक्स है, उसको मैंने एम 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 से डिनोट किया है। मेरे पास में दो फिजिक्स की बुक्स है, उसको पी और पी से डिनोट कर लेते हैं, और सी हमारी केमिस्ट्री की बुक्स हो गई, पांच बुक्स है हमारे पास में। क्योंकि मैं चाहता हूं यहां पे अरेंज करते समय मैथ्स की बुक्स आपस में है ना दूर दूर ना हो जाए, तो हम यहां पे इमेजिन करते हैं एक बंडल, और इसलिए इस मेथड का नाम क्या है, बंडल मेथड, कि हमने इनको बेसिकली एक रोप से टाई कर दिया, या फिर आपने सेलो टेप घुमा दिया उसके आगे पीछे, जो भी है, है ना, बॉक्स में डाल दिया, जैसे भी आप करना चाहते हो ऐसा कुछ करो, ठीक है। तो आपने बेसिकली एक बंडल क्रिएट कर लिया मैथ्स की बुक्स का, एक आपने बंडल क्रिएट कर लिया फिजिक्स की बुक्स का, और एक आपने बंडल क्रिएट कर लिया केमिस्ट्री की बुक्स का। अब क्योंकि आपने बंडल क्रिएट कर लिया है तो आप अरेंज करते समय अब केवल बंडल्स को ही अरेंज करोगे ना, क्योंकि अब आप बंडल्स को अरेंज करने के बारे में सोचोगे, इसलिए अब आपके पास में यहां पे केवल तीन एंटिटीज प्रेजेंट है। अब यहां पे बुक्स नहीं है, यहां पे बंडल ऑफ बुक्स है, ठीक है। तो हम उनको एंटिटीज नाम दे रहे हैं, है ना, entity one, entity two, entity three. There are three entities only that we need to arrange on a shelf. अब तीन ही अगर आपके इसमें एंटिटीज है तो आप कितने तरीके से अरेंज करोगे? आप ऑब्वियसली यहां पे थ्री फैक्टोरियल वेज में ही अरेंज कर सकते हो, जिसका वैल्यू कितना होता है, छह के बराबर। There are only six ways in which you can arrange these many books on a single shelf. क्यों? क्योंकि आप या तो मैथ से स्टार्ट कर लो, फिर फिजिक्स केमिस्ट्री हो जाएगा, या फिर मैथ से स्टार्ट करके केमिस्ट्री फिजिक्स हो जाएगा, या फिर आप फिजिक्स से स्टार्ट कर लो उसके बाद में मैथ्स केमिस्ट्री हो जाएगा, या फिर फिजिक्स से स्टार्ट कर लो और केमिस्ट्री मैथ्स कर लो, या फिर आप केमिस्ट्री से स्टार्ट करके मैथ्स फिजिक्स कर लो, या फिर आप केमिस्ट्री से स्टार्ट करके फिजिक्स मैथ्स कर लो। यहां पर तो हमने सारे केसेस काउंट भी कर लिए। तो ये सिक्स आंसर तक पहुंचना एक्चुअली काफी आसान काम था, क्योंकि यहां पर हमारे पास में सारे के सारी बुक्स जो थी वो अपने आप में आइडेंटिकल थी। अब यहां पर सवाल उठता है कि हमारा दूसरा केस हम कैसे सॉल्व करेंगे। पहला केस आया वो सारे बच्चों को यहाँ पे बहुत सिंपल लगा होगा, और बंडल मेथड का इंपॉर्टेंस आपको समझ में आया होगा कि हमने उसको अगर एक बंडल में डाल दिया तो हम यहाँ पे बुक्स को अरेंज करने के ऊपर ध्यान ही नहीं दे रहे, हम तो किसको अरेंज कर रहे हैं, पूरे के पूरे बंडल को अरेंज कर रहे हैं, ठीक है। तो बंडल मेथड यहाँ पे हमें इस तरह से चीजों को साथ में रखने में हेल्प करती है, ठीक है। Keeping things together, whenever it is the requirement to keep things together, bundle method will be used, ठीक है। अच्छा, अब यहां पर सेकंड सिनेरियो क्या है, हमें all the books of the same subject are together, ये तो आपको कंडीशन मीट करनी ही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब इसने क्या बोला है, books of the same subject are also distinct.
ये बोल दिया इसने, ठीक है। तो आपके उसमें यहाँ पे अगर एक आर डी शर्मा है तो एक आर एस अग्रवाल है और एक आपके उसमें एम एल खन्ना है, इस टाइप की कुछ आपने अलग अलग टाइप की बुक्स ले ली, ठीक है। फिजिक्स में भी आपके उसमें एक एच सी वर्मा है तो दूसरी आपके उसमें लेटर से आ, क्या है डी सी पांडे है, ठीक है। इस टाइप की आपको केमिस्ट्री में तो इतनी बुक्स पता ही नहीं पांच मेरे को, ठीक है। तो आप अपने साइड से नाम सोच लेना कुछ भी, ठीक है। तो यार आपके पास में बहुत सारा ऐसे है ना अलग अलग बुक्स हैं आपकी बात, लेकिन अब यहाँ पे क्योंकि मुझे ये कंडीशन तो मीट करना ही है कि all the books of the same subject are together, तो मैं यहां पर हालांकि अलग अलग हैं वो बुक्स ये जताने के लिए इनको M1, M2, M3 बोल रहा हूं, but they still will go inside a bundle because they have to be together, maths has to be together, ठीक है। देन यहां पर अलग अलग हैं फिजिक्स की बुक्स, ये जताने के लिए मैं यहां पर इनको P1, P2 लिखूंगा, but they will again go inside the bundle and similar thing will happen for chemistry as well, C1, C2, C3, C4, C5, ठीक है। अब यहां पर सोचो कि हम इनको अरेंज करना चाह रहे हैं तो हम क्या करेंगे फिर से, तो अब यहां पे आपका आंसर ऑब्वियसली सेम नहीं आना चाहिए ना, डिफरेंस क्या होगा? देखो अभी भी मैंने यहां पर जो है तीन बंडल्स अगर क्रिएट किए हैं तो तीन बंडल्स को अरेंज करने का मेरा तरीका कितना होना चाहिए, थ्री फैक्टोरियल तरीका होना चाहिए, इसके अंदर तो कोई डाउट ही नहीं है, ठीक है। थ्री फैक्टोरियल वेज में हमने अपने बंडल्स को अरेंज किया है, अभी बंडल्स को अरेंज कर सकते हैं थ्री फैक्टोरियल वेज में। लेकिन अब बंडल के अंदर सोचो, ये जो मैंने यहां पे अभी आपको एक केस लिख के दिखाया है M1, M2, M3, इसकी जगह अगर ये M2, M1, M3 होता तो क्या हमारा अरेंजमेंट गलत हो जाता? तब भी सही होता, क्योंकि इसकी रिक्वायरमेंट ये है कि all the books of the same subject should be together. ये थोड़ी बोला है कि नहीं पहले आर डी शर्मा आना चाहिए फिर आर एस अग्रवाल आना, ऐसे थोड़ी बोला इसने, ठीक है भाई। कोई सी भी मैथ की बुक्स आगे पीछे तो हो ही सकती है ना, तो बंडल के अंदर वाले अरेंजमेंट्स हमें ध्यान रखने होते हैं अगर हमारे पास में चीजें डिस्टिंक्ट होती है तो बंडल के अंदर वाला अरेंजमेंट भी हम यहाँ पे अब कंसिडर करेंगे। तो तीनों ही बंडल्स के अंदर ये चीजें हमें ध्यान रखनी पड़ेंगी। कंसेप्चुअल लेवल पर डिफरेंस समझ में आ रहा है, इसलिए यहाँ पर सारे क्वेश्चंस हम यहाँ पे आज पार्ट्स में करने वाले हैं, because the concept has to be very clear, है ना, कब क्या करना होता है। यहां पर हम केवल बंडल्स को अरेंज करेंगे, यहां पर बंडल्स को तो अरेंज करेंगे ही, लेकिन अब बंडल के अंदर भी अरेंजमेंट करेंगे, ठीक है। सो थ्री फैक्टोरियल अरेंजमेंट हो गया बंडल के अंदर, यहाँ पे टू फैक्टोरियल अरेंजमेंट हो गया फिजिक्स वाली बुक्स का, और यहाँ पे फाइव फैक्टोरियल अरेंजमेंट हो गया आपके केमिस्ट्री वाली बुक्स का। सो, इतना आंसर आपका फाइनली निकल कर आएगा, ठीक है। यहां पर बच्चे जो है पूरा पूरा मल्टीप्लाई भी करके दिखा रहे हैं, एट सिक्स फोर जीरो, अरे बाप रे, eight six four zero, three factorial, three factorial, two factorial, five factorial, three factorial, three factorial, two factorial, five factorial. Yes, is this clear? और कभी भी आप यहाँ पे फिजिक्स सॉरी कभी भी आप यहाँ पे अगर पीएनसी के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो, ठीक है, केमिस्ट्री की सोलोमन, क्लेडन और क्या Greenwood, NCERT and easy organic chemistry, अरे बाप रे <laughs> ये तो इसमें तो कई सारे नाम मैंने पहली बार सुने। एक बच्चा यहाँ पे सजेस्ट कर रहा है केमिस्ट्री के पांच बुक्स का नाम, मैंने इतने काफी सारे तो नए नाम सुने मैंने इसके। ओके, सो थ्री फैक्टोरियल ये क्या है? ये अरेंजमेंट ऑफ बंडल्स है। लिखो यहाँ पे ऐसा मार्क करके, ठीक है। अगर आप यहाँ पे ये नहीं लिखोगे तो आपको क्या ये एक स्टेप पढ़ के रिवीजन करते समय समझ में आएगा? आई डोंट थिंक सो, आपको फिर से वीडियो ओपन करना पड़ेगा। अगर आप खुद से सॉल्व कर लोगे क्वेश्चन आगे चल के तो, तो बहुत ही बढ़िया बात है, लेकिन अगर आपको लगता है कि रिवीजन करते समय मैं इन्हीं क्वेश्चंस का फिर से रिवीजन करने वाला हूं, तो better would be to just write down कि ये डब्बा क्या है, ये व्हाट इज 3 फैक्टोरियल, ठीक है। तो ये बंडल्स का अरेंजमेंट है, ठीक है, अरेंजमेंट ऑफ बंडल्स, ठीक है। इस तरह से आप सारी चीजें एक एक करके नोट डाउन करना स्टार्ट करें अगर आप साथ में notes बना रहे हैं तो, अदरवाइज आप यहाँ पे बस समझने के ऊपर ध्यान दें। ये अरेंजमेंट ऑफ बंडल्स है, ठीक है। ये मैथ का अरेंजमेंट है, ये आपका फिजिक्स का अरेंजमेंट है, ये आपका केमिस्ट्री का अरेंजमेंट है, ठीक है। मैथ्स का अरेंजमेंट, फिजिक्स का अरेंजमेंट एंड केमिस्ट्री का अरेंजमेंट हम अलग से यहाँ पे इंक्लूड करेंगे अपने डिस्कशन में। Bundle method very effective method, ठीक है। आपको यहाँ पे जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी कराएंगे तो आपको मजा आएगा। ये देखिए कि यार कंसेप्चुअल लेवल पे कितना आसान है, लेकिन एग्जाम में पूछा जा रहा है, तो अच्छी बात है ना यार, बहुत बढ़िया बात है। एक अलग सवाल ट्राई करते हैं, चलो थोड़ा सा यहाँ पे चेंज किया मैंने, यहाँ पर बस हमने चेंज किया कि मैथमेटिक्स बुक्स आर टुगेदर। इसके पहले वाले क्वेश्चन में क्या था? इसके पहले वाले क्वेश्चन में था कि नहीं, all books of the same subject, all books of the same subject are together. यहाँ पे जो टुगेदर वाली रिस्ट्रिक्शन है हमने किसके ऊपर लगाई? मात्र मैथमेटिक्स के ऊपर लगाई। तो क्या चेंज होगा फिर इसके अंदर? देखो बाकी सब कुछ सेम है क्या? पहला वाला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। पहला वाला क्वेश्चन जो यहाँ पर है पार्ट वन, वो क्या है? Books of same subject are identical. पिछली बार की तरह books of the same subject are identical, but since the original question states कि आपको मैथमेटिक्स बुक्स को ही साथ में रखना है, तो इस बार ये जो एम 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 है बस यही एक बंडल के अंदर जाएगा। अब आप यहाँ पे फिजिक्स दोनों बुक्स अलग-अलग भी हो जाएंगी, है ना, तो भी मेरे को टेंशन नहीं है। और केमिस्ट्री की ये पांच बुक्स अलग-अलग हो जाएंगी तो भी मुझे टेंशन नहीं है। किसका ख्याल रखना है मुझे कि मैथ्स की बुक्स हमेशा मुझे एक साथ नजर आनी चाहिए। तो अब यहां पर आपके इसमें एंटिटीज कितनी हैं? तो यार इस बार ये पांचों आपको अलग-अलग एंटिटीज दिखाई दे रही हैं, क्योंकि ये अलग-अलग भी हो जाएंगी तो भी किसी को टेंशन नहीं है। इनको साथ में रखने का कोई यहां पर मेरे पास में जो है मोटिव नहीं है, क्वेश्चन में बोला ही नहीं गया है। क्वेश्चन में बोला गया कि यार ये तीनों साथ में होना चाहिए। So now if I will like, if I will try to arrange this books, तो यहां पर मैं काउंटिंग कैसे करूंगा? एक दो तीन चार पांच छह सात एंड आठ। मेरे पास में एट एंटिटीज हैं, जिसमें से सेवन एंटिटीज इंडिविजुअल बुक्स हैं और एक मेरे पास में बंडल है। मेरे पास में टोटल एट एंटिटीज हैं, है ना। उनको मैं अरेंज कितने तरीके से कर सकता हूं? क्या मैं उनको एट फैक्टोरियल तरीके से अरेंज कर सकता हूं? नहीं, because of these eight entities दो आपके एक जैसे हैं तो इसलिए दो फैक्टोरियल से डिवाइड करना पड़ेगा, और पांच आपके एक जैसे हैं इसलिए आपको इन पांच फैक्टोरियल से भी डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। So eight factorial upon two factorial five factorial becomes our answer in this case, ठीक है। Eight factorial upon two factorial five factorial, ठीक है। अच्छा, कुछ बच्चे सेवन फैक्टोरियल भी बता रहे हैं, एक बार फिर से देख लें सारे बच्चे। Eight factorial seven factorial two factorial, नहीं एक बार चेक करो। यस।
Seven factorial three factorial, okay एक बार फिर से चेक करो बेटा, है ना। यहां पर देखो क्या हो रहा है, एट आपके पास में एंटिटीज हैं, आपको उसने फैक्टोरियल वेज में अरेंज किया, लेकिन फिर आपने देखा कि कौन कौन सा सेम है। अब ये तो एक सिंगल बंडल है ना यार, तीन बुक्स आपने चिपका के एक सिंगल बुक्स बना दिए, आप ऐसा सोचो, ठीक है। तो इसका थ्री फैक्टोरियल अब मेरे लिए इंपॉर्टेंट नहीं रहा है, ठीक है, लेकिन ये दोनों क्योंकि अलग अलग हो सकती हैं और ये पांचों क्योंकि अलग अलग हो सकती हैं, ठीक है, तो ये अलग अलग एंटिटीज है लेकिन एक जैसी हैं, इसलिए उनके फैक्टोरियल से मुझे यहाँ पे डिवाइड करना होगा, ठीक है। All right, let us let us go to our second scenario where books of the same subject are also distinct. Books of the same subject are also distinct. तो हमारे पास में क्या आएगा, M1, M2, M3 एक बंडल के अंदर है, ऐसा आप विजुअलाइज करो, ठीक है। उसके बाद में P1, P2 bundle के अंदर नहीं है, और C1, C2, C3, C4, C5 ये भी आपकी जो है बंडल के अंदर नहीं है। तो इस बार मेरे पास में फिर से एंटिटीज कितनी है, इस बार मेरे पास में एंटिटीज फिर से आठ है। इनिशियल स्टार्टिंग पॉइंट जो मैं यहां पर लेके चलूंगा वो आठ है, पांच, छह, सात और एक बंडल आठ। तो मैं एट फैक्टोरियल तरीके से तो पहले इन एंटिटीज को अरेंज करने के बारे में सोचूंगा, और इस बार क्योंकि हर एक एंटिटी अपने आप में अलग है तो आपको फर्दर यहां पे डिवीजन किसी चीज से करना नहीं पड़ेगा। सो एट फैक्टोरियल से आपने इन चीजों को अरेंज किया, लेकिन अब आपको याद आएगा कि यार अब बंडल के अंदर भी अरेंजमेंट अगर मैं कर दूं तो कोई मुझे मना नहीं करेगा। तो बंडल के अंदर का अरेंजमेंट कितना है आपका, बंडल के अंदर का अरेंजमेंट आपका थ्री फैक्टोरियल है, ठीक है। ये इनसाइड द बंडल वाला अरेंजमेंट है, ठीक है, इनसाइड द बंडल, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना सारे बच्चे कि बंडल के अंदर अगर चीजें डिस्टिंक्ट है तो आप उनको भी अरेंज कर सकते हो। बात पकड़ में आ गई, मजा आ गया, है ना। विजुअली आप यहाँ पे देख पा रहे हो ना कि यार हम अपने क्वेश्चन को समझ भी पा रहे हैं और हमें काफी इंट्यूशन सही बैठ रहा है यहाँ पे। मतलब मैं जो यहाँ पे बोलना चाह रहा हूं आप काफी जल्दी उसको मतलब रिलेट कर पा रहे होंगे उसके साथ में, ठीक है। Eight factorial into three upon five factorial, okay थोड़ा सा एक बार फिर से अपने आंसर को चेक करें, ठीक है। यहाँ पर सारे के सारे आपके जो बुक्स हैं सब के सब आपके क्या हैं, सबके सब आपके यहाँ पर बुक्स जो हैं वो डिस्टिंक्ट हैं, है ना। तो आपको फर्दर यहाँ पे फाइव फैक्टोरियल से या टू फैक्टोरियल से डिवाइड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ऑलराइट, किस केस में, सेकंड वाले केस में। फर्स्ट वाले केस में ऑब्वियसली हमने डिवाइड किया है, ठीक है। ऑलराइट, चलो तो यहाँ पर आपको दूसरा वाला भी सिनेरियो समझ में आया है। Let us take up a question which looks like this. This question is also very conceptual question, और इस तरह के फिर से सवाल आपको डेफिनेटली अपने रेफरेंस बुक्स में भी मिलेंगे और फर्दर आपको अपने पीवाईक्यूज में भी देखने के लिए मिलेंगे, मतलब आगे भी आ सकते हैं, ठीक है। In how many ways the letters of the word imagination be arranged such that both A's are together. पहला वाला सिनेरियो के ऊपर ही फोकस करते हैं। चलो पहले यहां पर इमेजिनेशन के अंदर क्या है उसके ऊपर नोटिस करते हैं। इमेजिनेशन है ना, even before starting off with the first case, है ना, इमेजिनेशन जो हमारे पास में वर्ड है, आप यहां पर देखो कि अगर मैं आई की बात करूं तो इस वर्ड में आई आ कितने रहे हैं, एक, दो और तीन, है ना, तीन आई आ रहे हैं, उनको साथ में लिख लेते हैं। एक एम आ रहा है, एम यहां पर रिपीट नहीं हो रहा है।
उसके बाद में ए, ए आपका रिपीट हो रहा है, दो आपके ए आ रहे हैं। Then you have G, G repeat नहीं हो रहा है। फिर आ रहा है आई, आई मैं ऑलरेडी ले चुका हूं, एन मैं ऑलरेडी, एन मैं ऑलरेडी ले चुका हूं, नहीं एन यहां पर ले लेते हैं, एन आपका दो बार आ रहा है। Then we have A, A हम ले चुके हैं। Then we have T, T हमने नहीं लिया है, आई हमने ले लिया है, ओ, है ना। तो हमारे पास में बेसिकली इस तरह से आपका पूरा काउंटिंग किया जा सकता है। एक बार काउंट कर लें सारे बच्चे कितने हैं हमारे पास में लेटर्स, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, एक दो तीन चार पाँच छः सात ग्यारह है हमारे पास में, ठीक है। यहां पर भी एक बार चेक कर लो, ग्यारह हो गए, ठीक है, यस। तो हमारे पास में अभी ये जो है थोड़ा सा एक आइडिया लग गया कि यार कितने हमारे पास में रिपीट हो रहे हैं, कितने हमारे पास में बेसिकली डिस्टिंक्ट हैं। तो यार ये तो एक एक ही बार है, लेकिन ऊपर वाले जो है कहीं ना कहीं रिपीटेशन में जा रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर केस वन को पकड़ते हैं। केस वन हमें यहां पर क्या कह रहा है कि बोथ एज आर टुगेदर, बाकी और इसने यहां पे कोई कंडीशन नहीं लगाई है, ये चाहते हैं बस ए जो वहां पर भी दिखे तो भाई मुझे साथ में दिखे, बाकी आप यहां पे देख लो कि आपको कैसे अरेंज करना है। तो जैसे हमें बोला गया कि यार ए साथ में होना चाहिए, हमने डाल दिया उसको एक डब्बे के अंदर, ठीक है, उसको हमने बंडल कर दिया। Then we have separate entities, तीन आईज हैं हमारे पास में, फिर हमारे पास में दो एन है, then we also have M G T O with us, ठीक है, ये तो अपने आप में अलग हमेशा से ही थे। तो अब मुझे बताओ यहाँ पे कि आपके उसमें अरेंजमेंट के लिए एंटिटीज कितनी क्रिएट हो गई, है ना। तो जब इनिशियल अरेंजमेंट की बात करूंगा तो ए और ए को आपको अब अलग नहीं देखना है, it is a single bundle that you have to visualise, ठीक है। तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ और दस आपके उसमें यहाँ पे यहाँ पे एंटिटीज बन रही हैं, ठीक है। तो आप कितने तरीके से अरेंज कर सकते हो फिर इसको, आप यहाँ पे टेन फैक्टोरियल वेज में अरेंजमेंट्स कर सकते हो। लेकिन अब ये जो आपके उसमें टेन एंटिटीज थी, क्या इसमें कुछ आपको जो है लाइक ऑब्जेक्ट्स नजर आ रहे थे? यस, तो आपको यहाँ पे तीन लाइक ऑब्जेक्ट्स आए नजर आ रहे हैं और दो लाइक ऑब्जेक्ट्स आपको एन नजर आ रहे हैं। तो हम यहाँ पे डिवाइड किससे करेंगे, थ्री फैक्टोरियल और टू फैक्टोरियल से डिवाइड करेंगे। गलती से भी यहाँ पे एडिशनल टू फैक्टोरियल से डिवाइड मत कर देना, क्योंकि ए को आप चिपका के डबल ए बना चुके हो, it is a single entity. Double A को ही हमने यहाँ पे एक सिंगल एंटिटी मान के काउंट किया था, है ना, दस के अंदर। अगर उनको अलग अलग काउंट कर रहा होता तो फिर तो इसको टोटल ग्यारह ऑब्जेक्ट्स का अरेंजमेंट कहलाता, है ना। हमने यहाँ पे टेन फैक्टोरियल लिखा है, उस टेन फैक्टोरियल को लिखने के पीछे आइडिया यही है कि ये एक बंडल के अंदर ऑलरेडी आके एक सिंगल एंटिटी बन गया है, तो यहां पर आप फर्दर टू फैक्टोरियल से डिवाइड नहीं करोगे, ठीक है। So ten factorial upon three factorial two factorial, this is what we are expecting as our answer, ठीक है। Let us move on to our next case. आपका जो सेकंड सिनेरियो है वो क्या है? आपका सेकंड सिनेरियो कहता है कि both A's, both N's and all three I's are together. बढ़िया है ना, ये चाहता है कि भाई दोनों के दोनों ए एक बंडल में होना चाहिए, दोनों के दोनों एन एक बंडल में होना चाहिए, और दोनों के दोनों आई एक बंडल में हो, तीनों के तीनों आई सॉरी एक बंडल में होना चाहिए। एंड बचा क्या फिर हमारे पास में? हमारे पास में फिर ये बचेगा एमजीटीओ।
M G T O, है ना, ये अलग अलग हो गए तो हमें चलेगा, बाकी तीन के ऊपर हमने ऑलरेडी कंडीशन लगा दी है। तो हमारे पास में यहाँ पे अब एंटिटीज कितनी बची है ना, सो एक दो तीन चार पांच छह सात, सेवन एंटिटीज है हमारे पास में बस, ठीक है। तो हम कितने तरीके से अरेंज करेंगे इसको, सेवन फैक्टोरियल वेज में अरेंज करेंगे। और ये जो सेवन एंटिटीज हमने बोली है, क्या इनमें से कोई एंटिटी एक जैसी लग रही है? नहीं, इनमें से कुछ भी एक जैसा नहीं है, सब अलग अलग हैं। तो सेवन फैक्टोरियल आपका इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर बन रहा है, ठीक है। ऑलराइट, यहां तक भी मेरे ख्याल से चीजें क्लियर है सारे बच्चों को। So let us move on to our next scenario. इसके अंदर कुछ भी रिपीटेशन नहीं था, ये बहुत आसान सवाल था जिसके अंदर उसने सभी जो लाइक ऑब्जेक्ट्स हैं उनको साथ में रखने के लिए बोल दिया था। Next question is all vowels are together. Interesting है ना, ऑल वॉवल्स आर टुगेदर, तो हम यहाँ पे सारे वॉवल्स को एक सिंगल डब्बे में डालने के बारे में सोचेंगे। So we have I I I A A, है ना, आई ए ओ, है ना, इतने हमारे पास में क्या है, बेसिकली वॉवल्स हैं, ये साथ में होना चाहिए, इसलिए हम इसको डालेंगे एक डब्बे के अंदर। और वैसे ही बचे हुए क्या है, कॉन्सोनेंट्स। कॉन्सोनेंट्स क्या है हमारे पास में इस केस में, N N M G T, N N M G T, right. So अब यहां पर कॉन्सोनेंट्स के ऊपर कोई कंडीशन इसने दिया नहीं, केवल वॉवल्स के ऊपर कंडीशन दिया था कि यार ये आपके कैसे होना चाहिए, साथ में होना चाहिए, तो मैंने इनको साथ में डाल दिया, ठीक है। अब लेकिन जिनको मैंने डब्बे के अंदर डाला है, जिनको मैंने बंडल किया है, उनमें क्योंकि आपको अलग अलग चीजें नजर आ रही हैं, तो बंडल के अंदर का अरेंजमेंट भी इसका मतलब यहाँ पे इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। क्या है हमारे पास में, एक दो तीन चार पांच छह, है ना, ये एक दो तीन चार पांच और छह, है ना, ये पूरा पूरा एक सिंगल एंटिटी बोल के मैं यहाँ पे सिक्स फैक्टोरियल तरीके से अरेंज करूंगा। अब पहले मुझे बताओ कि इन छह चीजों में जो आप यहाँ पे अरेंज करना चाह रहे थे कि आपको कुछ एक जैसी चीजें नजर आ रही है? Yes, this time around we are able to see two N's which are alike, इसलिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको टू फैक्टोरियल से डिवाइड करेंगे। तो ये तो अरेंजमेंट किसका हो गया, ये आपकी जो छह एंटिटीज आपको नजर आ रही हैं उनका अरेंजमेंट हो गया। बट इसके अंदर आप फर्दर क्या कर सकते हो, and then what can be done to create multiple cases, and then क्या कर सकते हैं, मतलब यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे, within the bundle arrangements can be done. So within the bundle आप यहाँ पे देखो कि आपके उसमें कितने हैं टोटल, तीन चार पांच छह। तो आप यहाँ पे छह फैक्टोरियल से अरेंज करना चाहोगे, लेकिन फिर आपको याद आएगा कि नहीं, यहाँ पे तीन आईज एक जैसे हैं इसलिए थ्री फैक्टोरियल से डिवाइड करो, और दो एज एक जैसे हैं इसलिए टू फैक्टोरियल से डिवाइड करो। And now this becomes our correct answer. Six factorial upon two factorial क्या है, ये एंटिटीज का अरेंजमेंट है, और six factorial upon three factorial two factorial क्या है, ये इनसाइड द बंडल का अरेंजमेंट है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे लिखना चाह रहे हो तो लिख लिया करो, ठीक है, कि ये हमने जो ब्रैकेट क्रिएट किया है वो क्यों किया है। Inside the bundle we are arranging further our objects, ठीक है। सो ये आपको करना होगा तब जाके आपके यहाँ पे करेक्ट आंसर निकल कर आएगा। क्या ये थर्ड केस भी क्लियर है सारे बच्चों को? Yes, third case is clear, six factorial upon two factorial and further this, बहुत बढ़िया। ऑलराइट।
प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो? हाँ डेफिनेटली, लेकिन यहाँ पर जो है जैसे कि आपको बच्चों हमने बताया है कि ये सब्सक्रिप्शन जो होता है ये एक्चुअली आपके पूरे गोल के लिए होता है, ऐसा ऐसा एक सिंगल सब्सक्रिप्शन नहीं है, है ना, बिकॉज ऑलरेडी यहाँ पर जो है प्राइसेस काफ़ी अफोर्डेबल है। आप अगर ज्वाइन करना ही चाहते हो then you should give basically your time for all the three subjects, है ना, क्योंकि तीनों ही सब्जेक्ट में यहाँ पर आपको जो है काफ़ी अच्छे एजुकेटर्स मिल रहे हैं, तो आपको तीनों ही सब्जेक्ट में फायदा लेना चाहिए। आपकी रैंक के लिए भी यहाँ पर जो तीनों सब्जेक्ट्स ही इंपॉर्टेंट है। मैं समझ सकता हूँ यहाँ पर जो है आपका फेवरेट सब्जेक्ट अगर मैथ्स या फिर सबसे वीक सब्जेक्ट आपका मैथ्स है लेटेस्ट से, ठीक है, देन यू वुड वांट कि यहाँ पर मुझे वन थर्ड प्राइस के अंदर मैथ्स ही पढ़ा दो केवल, है ना, बाकी तो मैं कर ही रहा हूँ। बट उससे क्या होता है कि आपका ओवरऑल डेवलपमेंट उतना नहीं हो पाएगा जितना बेसिकली एक कंप्लीट इकोसिस्टम का इस्तेमाल करके होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि फिर आप अगर वहाँ पे ज्वाइन कर रहे हो तो क्या आप यहाँ पे केवल मैथ्स के ही टेस्ट दोगे, क्या आप केवल मैथ्स के ही डाउट्स पूछना चाहोगे, समझ रहे हो? सो, अच्छी बात यह है कि अगर प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है यहाँ पे तीनों चीजें तो आपने तीनों ही बेसिकली कंसिडर करना चाहिए। Alright, so we are at fourth point now. Fourth point क्या है? All vowels are together and all consonants are together. तो यहाँ पर पहले इसने परमिशन दिया था कि ये अलग अलग हो सकते हैं, इसलिए हमने इनको अलग अलग एंटिटीज माना था, लेकिन अब उसने इसके लिए भी मना कर दिया है। तो ये केस कुछ इस तरह से सॉल्व होगा। तीन हमारे पास में आईज हैं, उसके बाद में हमारे पास में दो ए हैं और एक ओ है। ये ऑलरेडी एक बंडल के अंदर थे, दो वॉवल, पांचों वॉवल्स, ठीक है। And now these are also going to go, so छह vowels, and these are also going to go inside a bundle, ठीक है। N N M G T, N N M G T, ठीक है। ऑलराइट, सो अब यहां पर आपके उसमें एंटिटीज इनिशियल अरेंजमेंट के लिए कितनी है? केवल दो ही हैं। आप इस बंडल को और इस बंडल को अरेंज करना चाहते हो, दो ही तरीके से अरेंज कर सकते हैं, ये आगे वो पीछे, वो आगे ये पीछे। लिखने का तरीका क्या है? टू फैक्टोरियल। दो चीजों को अरेंज करना है, टू फैक्टोरियल वेज में हम अरेंज कर सकते हैं। लेकिन अब इनसाइड द बंडल जाएंगे, इनसाइड द बंडल जाएंगे तो यहाँ पर आपको छह एंटिटीज नजर आ रही हैं, जिसमें से तीन एक जैसी हैं और दो एक जैसी हैं। एंड देन आप इस बंडल के अंदर जाओगे, यहाँ पर आपको पांच एंटिटीज नजर आ रही है। अरेंजमेंट कैसे कर सकते हैं? फाइव फैक्टोरियल से, लेकिन उसमें से आपको दो फैक्टोरियल फर्दर डिवाइड करना पड़ेगा क्योंकि आपके दो एन एक जैसे हैं, ठीक है। इज दैट राइट? चमक रहा है इतना सारे बच्चों को? Yes. Two factorial into six factorial upon three factorial three, two factorial five factorial upon two factorial. Yes, this is exactly what can be done. Alright, so चीजें यहां पर आपको ऑब्वियस लग रही हैं, है ना। यहाँ पर जो वर्किंग का तरीका है वो आपको ऑब्वियस लग रहा है, जो काउंटिंग का तरीका है वो आपको ऑब्वियस लग रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या अब इस क्वेश्चन को फोड़ सकते हो? Can you just crack this question, है ना। JEE main 2020 में क्वेश्चन आया था ये, है ना। देखो पढ़ो एक बार क्या आया था। जैसे कि हम यहाँ पर कर रहे हैं बिल्कुल वैसा ही एग्जैक्ट क्वेश्चन आया था, ठीक है। और कितना आपके सीनियर्स को बेनिफिट हुआ होगा ये तो आप देख ही सकते हैं, ठीक है।
संडे को क्लास ले रहे हैं? हाँ बिल्कुल यार, लेकिन जो है कोई दिक्कत नहीं है, हम तो यहाँ पर जो है वैसे भी जो है अवेलेबल रहते ही हैं, and we do like taking classes, तो this is kind of a relief कि चलो यार एक घंटे डेढ़ घंटे जाके पढ़ाते हैं, है ना, मज़ा आएगा, बच्चों के साथ में इंटरेक्ट करेंगे, ठीक है। N I M C T के लिए मैं क्या सजेस्ट कर सकता हूँ? नो, मतलब exactly on the top of my head nothing, है ना। uh, लेकिन इन जनरल किसी भी एग्जाम के लिए सजेस्ट मैं आपको ये कर सकता हूँ कि पढ़ाई करो, अच्छी रैंक आ जाएगी, है ना। सर यूट्यूब पे आप लोग से पढ़कर JEE मेन निकाला जा सकता है। रजनीश, आपने यहाँ पर अगर इसके पहले जो रिजल्ट वाले वीडियोज़ है वो अगर नहीं देखे हैं तो उनको जाके देखना। कितने सारे बच्चों ने यहाँ पर जो है हमें रिजल्ट के बाद में JEE मेन के रिजल्ट जब उनके बहुत अच्छे परसेंटाइल आए थे, उन्होंने हमें यहाँ पे लिख के भेजा है कि वो कितने खुश हैं अपने परफॉर्मेंस के साथ में। एंड लेकिन बच्चों यहाँ पर आपको ये समझना पड़ेगा कि सारी चीज़ें आपको अगर ईजिली अवेलेबल हैं, ठीक है, तो उसका आपने जो है फ़ायदा भी सही तरीके से लेते आना चाहिए आपको, ठीक है। Just because it is available, हम जो है सोचते हैं कि नहीं यार इतने आसानी से थोड़ी मिल सकता है सब कुछ, शायद कुछ यहाँ पर मिसिंग होगा या फिर कहीं और से मैं देखने की कोशिश करता हूँ। आप बेसिकली यहाँ पे जो है पूरी तरह से बिलीफ ही नहीं रख पाते हो कि यार इतना अमेजिंग क्वालिटी कंटेंट जो है फ्रीली कोई कैसे दे सकता है। But that is where the mission lies, right? The free and quality education का जो यहाँ पर हमने एक रिवॉल्यूशन स्टार्ट किया है, that is still going on. Lot of people are taking money now for giving out education online. But आप यहाँ पे समझो कि अनअकैडमी भी ऐसा नहीं कि अनअकैडमी भी यहाँ पे सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के लिए uh, जो है चार्ज करता है, but then that is for the additional resources which students should have. But जो एजुकेशन, जो लर्निंग है, वो कंप्लीट तरीके से यहाँ पे अनअकैडमी भी चाहता है कि आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिले। So that is what is happening through Unacademy JEE channel. अगर आपको लगता है कि आपके रैंक निकालने के लिए जो डाउट क्लियरिंग सेशंस हैं, जो आपके टेस्ट सीरीज हैं, मल्टीपल एजुकेटर्स का जो गाइडेंस है, है ना, वो आप नहीं भी आएगा तो भी आप यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकते हो, विच यू कैन, है ना, ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते। लेकिन आपको थोड़ा सा ये समझना पड़ेगा कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो उस एनवायरनमेंट में भी हैं और वो भी सेम ही एग्जाम देने वाले हैं, ठीक है। तो इसलिए आपको यहाँ पर अगर यूट्यूब पे पढ़ाई कर रहे हो तो आपको थोड़ा डेडिकेशन फर्दर दिखाना पड़ेगा, आपको फर्दर डेडिकेशन दिखाना पड़ेगा, ठीक है। It is not about the quality of content which you are getting. Quality of content तो यहाँ पर टॉप नॉच है, इससे बेटर आपको क्या लगता है पढ़ाया जाएगा? मतलब JEE मेन का अगर आपका क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है, अभी आगे चल के हम JEE एडवांस का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तो इस लेक्चर का पर्पस सर्व हो गया, राइट। और ये लेक्चर जो है आपको कहीं पर भी देखने को मिले, ऑफलाइन में मिले, ऑनलाइन में मिले, है ना, पे करने के बाद में मिले, फ्री में मिले, आपको तो लर्निंग से मतलब था, तो लर्निंग तो यहाँ पर आपकी कंप्लीट हो गई, ठीक है। सो यस डेफिनेटली आप यहाँ पे जो है JEE मेन JEE एडवांस दोनों क्रैक कर सकते हो by just following the YouTube lectures also, ठीक है। बट अगर आप यहाँ पे सब्सक्रिप्शन के साथ में कनेक्टेड रहते हो तो आपको थोड़ा सा हैंड होल्डिंग और मिल जाता है, गाइडेंस फर्दर मिल जाता है, तो वही आपकी जर्नी थोड़ी सी सिंपल हो जाती है। जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको एग्जांपल दिया भी था, अगर आप ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाना चाहते हो, ठीक है, अगर आप ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाना चाहते हो, ठीक है, तो आप यहाँ पे ऐसा नहीं है कि जो है नैनो में नहीं जा सकते, नैनो में भी जा सकते हो, ठीक है। बस वो है कि आपकी जर्नी थोड़ी सी टायरिंग होगी, आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। और यही आप यहाँ पे अगर मर्सिडीज में जाओगे, बीएमडब्ल्यू में जाओगे, ठीक है, तो क्या होगा कि आपको वो जर्नी थोड़ी आसान फील होगी। अब ऑब्वियसली यहाँ पर जो है जो अफोर्ड नहीं कर सकते, है ना, what they will do, journey तो देखो करनी ही है कवर, ऐसा तो है नहीं कि हम यहाँ पे प्रिपरेशन करेंगे ही नहीं, प्रिपरेशन तो हम करेंगे, लेकिन हम अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं तो हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास में हम उसमें खुश रहेंगे, है कि नहीं, हम उसमें खुश रहेंगे कि यार मेरे पास में यार इतना आ गया, मैं तो इसमें खुश हूँ यार, है ना। मतलब अब मुझे जो है कम से कम बाइक पे जा रहा था, मैं नैनो में जा रहा हूँ, तो बारिश आएगी तो मैं भीगूंगा नहीं, ठीक है, समझ रहे हो आप इस बात को, ठीक है। So that is where the importance lies कि अब पहले तो आपके इसमें था ही नहीं कुछ, अब आपके पास में है, यू शुड बी हैप्पी कि अब आपकी जर्नी बेटर हो गई है। बट क्या और बेटर हो सकती है? ऑब्वियसली हो सकती है यार, दुनिया में बहुत सारे रिसोर्सेस हैं ऐसे, ठीक है, जो अगर आप यहाँ पे पे करने के लिए रेडी हो तो आपको बहुत अमेजिंग रिसोर्सेस मिल सकते हैं, ठीक है। लेकिन क्या मैं सोचता हूँ बीएमडब्ल्यू के बारे में? मैं नहीं सोचता यार, मैं क्यों सोचूं बीएमडब्ल्यू के बारे में, है ना। मुझे पता है यहाँ पे जो है मेरा काम जो है ए से बी तक जाने का है, तो मैं अपने काम चला रहा हूँ, ठीक है। जब हो जाएगा, अवेलेबिलिटी आ जाएगी तो बीएमडब्ल्यू भी ले लेंगे, समझ रहे हो। लेकिन क्या यहाँ पे लाइफ में दो ऑप्शंस होना चाहिए? Just because one can not afford BMW, क्या वो ये बोलेगा कि नहीं ये ऑप्शन ही नहीं होना चाहिए था? बिल्कुल होना चाहिए था, ठीक है। ऑफलाइन कोचिंग में आपको लाखों रुपए देने दे के अगर पढ़ने को मिल रहा है तो वो बच्चे पे कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उनको वो चाहिए कि वो रोज क्लास में जाएं, है ना, वो ये करें वो करें, ठीक है। आपको अगर यहाँ पे जो है अगर वो अफोर्डेबिलिटी आपकी नहीं है, है ना, अगर आप उस चीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकते तो आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा कि आपको फिर रिसोर्सेज अपने साइड से अरेंज करने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे कि आप अगर यहाँ पे पूरा कॉन्टेंट आसानी से देख पा रहे हो, ठीक है, पहले तो यहाँ पे ऑनलाइन में इतना free and quality resource available ही नहीं था, तो आप ये सोचो जब नैनो था ही नहीं, ठीक है, लेकिन आपके उसमें अब यहाँ पे free and quality education available है। अब आपको क्या करना होगा, आपको एक बहुत अच्छी रेफरेंस बुक खुद से सॉल्व करनी पड़ेगी, आपको उसके डाउट्स कहीं से भी समझने पड़ेंगे, जो आपको डाउट्स आ रहे हैं खुद से समझने पड़ेंगे, ठीक है। आपको जो है एक टेस्ट सीरीज अरेंज करनी पड़ेगी जो नेशनल लेवल पे चल रही है, कंप्यूटर बेस्ड है और जिसका रिजल्ट आपको एक अच्छा गाइडेंस दे सकता है, ठीक है। ये दो तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। अगर ये दो तीन चीजें आप अपने इकोसिस्टम में ऐड करते हो then I guess YouTube lectures are definitely sufficient, ठीक है। बात समझ में आई सारे बच्चों को? So that is the reason कि हम यहाँ पे जब भी ये बोलते हैं कि इट इज कंप्लीट, तो it is really complete, complete based on the learning, है ना। लर्निंग यहाँ पर आपकी डेफिनेटली कंप्लीट है, लेकिन उसके बाद में आप क्या कर रहे हो हमें पता नहीं है, वी डोंट नो कि आप इसके बाद में लेक्चर देखने के बाद में क्या करते हो, ठीक है। बट आई होप कि आपकी डायरेक्शन यहाँ पे सही हो। अगर आपकी डायरेक्शन सही है, अगर आपकी प्रैक्टिस सही है, then this is More than what you will ever get off in offline also. I can guarantee this because I have taught in offline mode also. ठीक है, मैंने अपने jee live daily के सेशंस में जितने इलस्ट्रेशंस डिस्कस किए हैं मैं उतने कभी कर ही नहीं पाता था, मेरे पास में कभी उतना टाइम ही नहीं होता था। वहां पे टारगेट होते थे कि आपको छह लेक्चर में सर ये खत्म करके आना है, क्योंकि उसके बाद में तो ये आपको नया चैप्टर स्टार्ट करना है, है ना, और वो लेक्चर सर आपको तीन लेक्चर में, वो टॉपिक सर जो नेक्स्ट आने वाले हैं आपको तीन लेक्चर में खत्म करना है। तो इस तरह से बेसिकली टारगेट्स होते थे। तो वहां पर हमारे पास में ज्यादा यहाँ पर जो है इंक्लूड करने की जो है पॉसिबिलिटी होती ही नहीं थी, ठीक है। But here I have entire freedom and that is the reason what you will be learning it would be better than anywhere else, I can guarantee this, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास में पूरी freedom and similar freedom we have on plus as well. Plus के ऊपर भी यहाँ पर जो है हम खुद डिसाइड करते हैं कि कौन सा चैप्टर हम कितने घंटे पढ़ाएंगे, कितने लेक्चर में पढ़ाएंगे, और जरूरत पड़ती है तो यहाँ पर हम डाउट सेशंस और ऐड कर देते हैं, ठीक है, कि बच्चों को यहाँ पर जो है अभी मटेरियल में और डाउट्स आ रहे हैं तो हम तीन तीन डाउट सेशन और ऐड करते हैं, ठीक है। So that kind of freedom we enjoy on this platform and that is why I consider this as a better option for students, ठीक है। सो, ये तो आपको समझना पड़ेगा कि येस किया जा सकता है, लेकिन आपके एफर्ट्स यहाँ पर आपने फिर डबल कर देने चाहिए फॉर श्योर, ठीक है। एंड हम तो आपके साथ में जुड़े हुए हैं, है ना। स्पेशली यहाँ पर जो क्वालिटी एजुकेशन का रिवॉल्यूशन है, ये किसके लिए इंपॉर्टेंट है? ये उस बच्चे के लिए इंपॉर्टेंट है यार जो यहाँ पे आ, कोई भी रिसोर्स उसका हाथ ही नहीं लग रहा था, चाहे वो फाइनेंशियल की वजह से हो या फिर उसका रिमोट लोकेशन की वजह से हो, ठीक है, किसी भी वजह से हो, उसको अच्छा रिसोर्स ही नहीं मिल पा रहा था and now he has it, ठीक है। So we are very happy to help those students. लेकिन अब उसके साथ में क्या हुआ है, उसके साथ में ये हुआ है कि दिल्ली, मुंबई, है ना, हैदराबाद, बैंगलोर, पटना, अहमदाबाद, यहाँ पर बैठे हुए बच्चे भी अब क्या जो है क्वालिटी रिसोर्स जो है घर बैठे ले पा रहे हैं। तो ये एडिशनल बेनिफिट हो गया। We are very happy for those students as well, है ना। And we are very happy कि आप सारे बच्चे भी हमें सपोर्ट करते हैं इन क्रिएटिंग सच लेक्चर्स, ठीक है। ऑलराइट, सो क्वेश्चन देखा आपने, सब बच्चों का सॉल्व हो गया, बी आंसर आ गया सारे बच्चों का। अरे ए आंसर कौन बता रहा है? बी आंसर बताओ, B answer, yes B answer आ गया, बहुत बढ़िया, बी आंसर इसका बिल्कुल करेक्ट है। Two families with three members each. अब यहां पर आपको दो फैमिलीज हैं uh, और मेंबर्स तो अलग अलग होंगे ना यार, यहाँ पे मेंबर्स तो इंसान तो अलग अलग ही होते हैं, है ना, मैंने आपको पहले बताया। तो आपके पास में लेटेस्ट से एक फैमिली है A one A two A three, A one A two A three, ठीक है, और आपके पास में दूसरी फैमिली है B one B two B three, आपके पास में दूसरी फैमिली है B one B two B three. क्या आपको विश्वास हो रहा है कि ये पूछा गया है JEE main 2020 में? हाँ, कभी कभी ऐसा लगता होगा कि सर ये गलती से तो नहीं लिख दिया आपने, है ना, पता नहीं सर इतना सिंपल सवाल थोड़ी पूछा गया होगा। तो आपके इसमें two families with three members each and one family with four members, यहाँ पे C one C two C three C four, one family with four members are to be seated in a row. बढ़िया बात है, एक रो में आपको इनको बिठाना है। In how many ways can they be seated so that the same family members are not separated, ठीक है। तो यहाँ पर अलग अलग नहीं होना चाहिए, इसलिए हमने क्या किया, उनको जो है फैमिलीज के मेंबर्स को एक एक बंडल में डाल दिया, ठीक है। अब हम इनको अरेंज करते हैं। तो हमारे पास में इनिशियल अरेंजमेंट के लिए कितने एंटिटीज हैं, हमारे पास में यहाँ पे तीन एंटिटीज हैं, तो हम यहाँ पे इनको थ्री फैक्टोरियल वेज में अरेंज कर सकते हैं।
यस, उसके बाद क्या होगा, विद इन द बंडल्स भी आप अरेंजमेंट करो। इसको आप अरेंज करोगे 3 फैक्टोरियल वेज में, इसको करोगे 3 फैक्टोरियल वेज में, इसको करोगे 4 फैक्टोरियल वेज में, और इस वजह से आपका आंसर आ जाएगा ये वाला। ठीक है, एक लाइन का ही क्वेश्चन है, लेकिन अब यहाँ पे आपको बंडल मेथड पता तो हो तब तो आप इसको सॉल्व कर पाओगे। तो आपको अपनी साइड से जो है एटलीस्ट जो अंडरस्टैंडिंग है, थ्योरी अंडरस्टैंडिंग है, उसके ऊपर मैक्सिमम एफर्ट डालने चाहिए। ठीक है, P and C is a bit of a tedious topic to master, है ना। यहाँ पर हो सकता है कि आप अलग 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 सवाल देखो तो आपको ऐसा फील हो कि यार पता नहीं हमने ये वाला कॉन्सेप्ट जो है पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, है ना। लेकिन आप अगर यहाँ पे ध्यान से ये जो बेसिक आइडियाज हैं, कोर कॉन्सेप्ट हैं, जैसे bundle method, gap method, multiplication principle, ये सारी चीजें अगर आप दिमाग में रखोगे तो बहुत सारे क्वेश्चन कोर कॉन्सेप्ट पे बेस्ड ही होते हैं जो हम सॉल्व आसानी से कर पाते हैं। ठीक है, समझ में आया कितना आसान सवाल था, jee main 2020 का क्वेश्चन है। ठीक है, alright, so let us let us begin our second important discussion of the day, which is gap method. ठीक है, which is gap method. ठीक है, I am from Patna and enjoying the lectures of Bengaluru. Yes Deepak, बिल्कुल यही यही तो सबसे बढ़िया बात है कि यहाँ पर आप कोई भी बच्चा अगर है तो यहाँ पे वो यूट्यूब तो ओपन करना जानता ही है, सीखता ही है, है ना। और एंजॉयमेंट की जगह बस आप यहाँ पे जो है अपने लर्निंग के ऊपर फोकस कर रहे हो। We are also very happy to connect with all those students जो यहाँ पर रेगुलर हैं और इंप्रूवमेंट भी दिखा रहे हैं। ठीक है, ऑलराइट, गैप मेथड का डिस्कशन करते हैं यहाँ पर। इस बार हम क्या करेंगे, कीपिंग थिंग्स सेपरेट। लड़ाई चल रही दोस्त के साथ में, तो आपके बचे हुए दोस्त क्या करते हैं, है ना। अगर आप दो दोस्तों की लड़ाई चल रही है तो आपके बचे हुए जो पांच दोस्त हैं वो आपको दोनों को अलग अलग रखने की कोशिश करते हैं, यार यार तू यहाँ बैठ जा, तू यहाँ बैठ जा, ठीक है, अलग अलग बैठ जाओ, लेकिन बैठो एक टेबल के ऊपर, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो वैसा कुछ काम बेसिकली आपने यहाँ पे इमेजिन करना चाहिए कि आपको लेट से सेवन फ्रेंड्स हो, है ना, और आप दोनों में लड़ाई चल रही है तो आप दोनों पास पास नहीं बैठना चाहते हो, ठीक है, तो फिर यहाँ पे अब ये सेवन फ्रेंड्स एक लाइन में कैसे बैठ सकते हैं, साथ में नहीं बैठना चाहते हो आप, ठीक है, तो आप क्या करना चाहोगे यहाँ पे, you are trying to keep things separate. तो यहाँ पे गैप मेथड आपकी बेसिकली हेल्प करती है। गैप मेथड का एप्लीकेशन कैसा होता है समझने के लिए फिर से हम अपने उसी सिनेरियो के ऊपर जाते हैं जो अभी हमने स्टार्टिंग में देखा था। दोनों का सिनेरियो सेम रखा है मैंने इलस्ट्रेशन में, ताकि आपको सिनेरियो सोचने में दिक्कत ना हो, लेकिन ज्यादा आपका ध्यान किसके ऊपर होना चाहिए, मेथड के ऊपर ज्यादा ध्यान होना चाहिए कि हम ये चीजें जो है अप्रोच कैसे कर रहे हैं। ठीक है, फिर से लाइब्रेरी का ही सिनेरियो लेते हैं। A library has 3 mathematics, 2 physics and 5 chemistry books which are to be arranged on a shelf. In how many ways these can be arranged such that mathematics books are separate. Mathematics की बुक्स हमेशा अलग अलग होनी चाहिए, बट यहाँ पे जो कंडीशन दी है फर्दर वो क्या है, books of same subject are identical. तो यहाँ पर हमें ये पता चला कि यार देखो ये तीनों जो हैं ये साथ में नहीं रहना चाहते हैं, और ये जो है ये इनके ऊपर कोई कंडीशन नहीं, ये बोल रहे हैं हमको कहीं पर भी रखो, हमें थोड़ी टेंशन है, हम तो सबके दोस्त हैं, है तो फिजिक्स और केमिस्ट्री वाली बुक्स को कोई टेंशन नहीं है, लेकिन मैथ्स वाली कोई भी बुक यहाँ पे साथ में नहीं रहना चाहती। मैथमेटिक्स बुक्स आर सेपरेट, अलग अलग हैं, इसकी गारंटी मुझे लेना है। तो ऐसे सिनेरियो में हम करते क्या हैं, जहां पर प्रॉब्लम नहीं है उनको हम पहले अरेंज कर देते हैं।
जहां पर प्रॉब्लम नहीं है हम उनको पहले अरेंज कर देते हैं, और जिनको प्रॉब्लम है उनको बोलते रुको, अभी तुमको प्रॉब्लम है ना, दो मिनट साइड में रुको, आपको भी यहाँ पे बैठाएंगे, ठीक है। लेकिन पहले जिनको प्रॉब्लम नहीं है उनको प्रायोरिटी, जो नखरे नहीं कर रहे उनको पहले जाने दो, है ना, वो अच्छे लोग हैं, ठीक है। तो हम पहले अच्छे लोगों को जाने देंगे जिनके पास यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमारे पास में बेसिकली पांच छह सात, सात ऐसे लोग हैं जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना, दो फिजिक्स और पांच केमिस्ट्री। अब इन ये बैठ कितने तरीके से सकते हैं, हम पहले उनको बैठाने की कोशिश करें जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो कितने हैं ये टोटल, सात हैं। तो आप यहाँ पे सेवन फैक्टोरियल वे से अरेंज करने की कोशिश करोगे, लेकिन फिर आपको यहाँ पे दुख होगा ये देखिए कि यार इनमें से दो तो एक जैसे हैं और पांच एक जैसे हैं। तो ये आपने क्या किया है, seven factorial upon two factorial five factorial, आपने इतने तरीके से पहले जिनको प्रॉब्लम नहीं है उनको अरेंज कर दिया। Now comes the gap idea. आप ये सोचो कि आपको अगर यहां पे तीन मैथ्स की बुक रखनी है, है ना, जो साथ में नहीं होना चाहिए, तो आप क्या करोगे, आप यहां पर गैप्स ढूंढोगे ना। आपने पहले फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स की बुक्स जो है एक साथ रख दी, फिर आप क्या करोगे, गैप क्रिएट करोगे, है ना। गैप क्रिएट करके गैप क्रिएट हो गया, उसमें मैथ्स की बुक डाल दो। यहाँ पे गैप क्रिएट किया, मैथ्स की बुक डाल दो, गैप क्रिएट किया, मैथ्स की बुक डाल दो। या फिर आप ये भी कर सकते हो कि मैथ्स की बुक बिल्कुल स्टार्टिंग में डाल दो, स्टार्टिंग में डाल दोगे तो भी चलेगा। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर गैप्स की काउंटिंग करते समय, है ना, गैप कहाँ होते हैं, दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में गैप होता है। लेकिन हमारे यहाँ पे जो है कैलकुलेशन के लिए हम जो स्टार्टिंग और एंड वाली लोकेशन है उसको भी एज ए गैप ट्रीट करेंगे, because the purpose of gap is to create a space जो यहां पर बेसिकली है ना एक सेपरेट पोजीशन होगी जिसके साथ में कोई दूसरा नहीं आ पाएगा, है ना। गैप में चीजें सेपरेट हमें दिखाई देंगी। सो हम यहाँ पे काउंटिंग किस तरह से करते हैं गैप्स की। हमारे पास में देखो, पहला गैप, दूसरा गैप, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा। ये तो हमारा जो गैप है, है ना, ये बीच वाली जो प्लेसेस हैं, फिजिक्स और फिजिक्स के बीच में, फिजिक्स और केमिस्ट्री के बीच में, केमिस्ट्री केमिस्ट्री के बीच में, ये तो गैप वाली लैंग्वेज से मैच कर रहा है। लेकिन apart from that we will also consider the first and last position as our gaps. तो हमारे पास में टोटल गैप्स कितने हो गए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। जब हमने यहाँ पे सेवन ऑब्जेक्ट्स को रखा है तो हमारे पास में आठ गैप्स क्रिएट हुए हैं। ये हर बार होगा। अगर आप लाइन से सेवन ऑब्जेक्ट्स रख रहे हो तो आपको गैप्स कितने मिलेंगे, एक ज्यादा, आठ मिलेंगे। अगर आप दस ऑब्जेक्ट रखते हो तो आपको ग्यारह गैप्स मिलेंगे। अगर आप बीस ऑब्जेक्ट रखोगे तो आपको इक्कीस गैप्स मिलेंगे। तो कोई दिक्कत नहीं, अभी तो यहां पर हम इसी एग्जांपल के साथ में चलते हैं कि हमें यहां पे एट गैप्स मिले। अब मैं क्या कह रहा हूं कि देखो तीन को दिक्कत है, तो अब यहां पे ऐसा करो, पहले तीन गैप्स सिलेक्ट कर लो, आठ में से आप तीन गैप्स सिलेक्ट कर लो, है ना। लेट से आपने सिलेक्ट किया ये वाला पोजीशन, ये वाला पोजीशन और ये वाला पोजीशन। ये जो आपने तीन गैप्स यहां पे सिलेक्ट किए हैं, यहां पे डाल दो ना मैथ्स की बुक। अगर आप गैप में एक एक मैथ्स की बुक डालोगे तो मैथ्स की बुक क्या हमेशा अलग अलग रहेगी, क्या वो हमेशा सेपरेटेड रहेगी? यस, ठीक है। तो इसलिए हम यहां पर अब गैप्स अगर सिलेक्ट कर चुके हैं, और क्योंकि यहां पर मैथ्स की बुक क्योंकि आपकी जो है एक जैसी है, तो फर्क नहीं पड़ता कि आपने ये वाले मैथ्स की बुक यहां पर डाली है कि ये वाली मैथ्स की बुक यहां पर डाली है कि ये वाली बुक यहां पर डाली है। यहां पर कोई सी भी मैथ्स की बुक कहां पर भी आप डालो, आपको एक जैसी चीजें अरेंज्ड है ऐसा नजर आएगा। तो फर्दर यहां पे अरेंजमेंट करने की जरूरत नहीं है।
हम एट सी थ्री से गैप सिलेक्ट कर रहे हैं और फर्दर यहाँ पे बुक्स अरेंज करने का मेरे पास में ऑप्शन है नहीं, because all the books are like. ये जो मैं कहना चाह रहा हूं इसको फर्दर एक्सप्लेन करूंगा अपने सेकंड डिस्कशन में, ठीक है। Books of same subject are also distinct. ये सेकंड वाला सिनेरियो डिस्कस करते हैं, ये हमारा अभी फर्स्ट वाला सिनेरियो कंप्लीट हुआ है डिस्कशन में। सेकंड वाला जो हमारा सिनेरियो है वो आपको फर्दर अंडरस्टैंडिंग देगा कि हमारे पास में बेसिकली मैथ्स की तीन बुक्स हैं, लेकिन M one, M two, M three सब अलग अलग हैं। फिजिक्स की हमारे पास में दो बुक्स हैं, पी वन पी टू अलग अलग हैं, and C one C two C three C four C five भी हमारी अलग अलग है। फिर से दिक्कत किसको है? मैथ्स को है कि मैथ्स की बुक आपकी जो है सेपरेट होनी चाहिए, साथ साथ में नहीं होना चाहिए। किसको दिक्कत नहीं है? फिजिक्स और केमिस्ट्री को दिक्कत नहीं है। तो हमें कहना है कि आप पहले ना इनको अरेंज करने के बारे में सोचो, P one P two C one C two C three C four and C five. इनको मैं कितने तरीके से अरेंज कर सकता हूं अभी? इनको मैं सेवन फैक्टोरियल वेज में अरेंज कर सकता हूं। यस और नो? सेवन ऑब्जेक्ट्स है मेरे पास, मैं इनको सेवन फैक्टोरियल वेज में अरेंज कर पाऊंगा। अब मैं यहां पर इसके बाद कोई डिवीजन वगैरह नहीं है इसके अंदर, यहां पर तो आपको फर्दर डिवाइड करना पड़ रहा था, यहां पर कोई डिवीजन नहीं है। अब लेकिन आपके गैप्स अभी भी कितने हैं आपके पास में? आपके इसमें गैप्स अभी भी आठ ही बनेंगे, चाहे चीजें डिस्टिंक्ट हो चाहे चीजें लाइक हो, है ना। आपको प्लस वन करके अपना गैप काउंटिंग मिलता है। आप चाहो तो काउंट करके देख लो, one two three four five six seven और लास्ट वाला एट। एट गैप्स जो हमारे पास में यहाँ पे नजर आ रहे हैं उनमें से हम ऐसा करते हैं कि तीन गैप्स का सिलेक्शन कर लेते हैं। Let us, let us say for the sake of convenience कि मैंने एक यहाँ पे गैप सेलेक्ट किया, एक यहाँ पे किया और एक यहाँ पे किया। मैं इन पोजीशंस पे बेसिकली अब अपनी बुक्स मैथमेटिक्स वाली रखना चाहता हूं। But now since the three mathematics books are distinct, तो मैं अब इन तीन पोजीशंस पे भी क्या सोचूंगा कि मैं किस तरीके से मैथ्स की बुक्स रखूं। मैं M one, M two, M three रख सकता हूं, या फिर मैं M one, M three, M two रख सकता हूं, या मैं M two, M three, M one रख सकता हूं, या फिर मैं M two, M one, M three. समझ रहे हो, यहां पर अलग अलग केसेस सोचे जा सकते हैं। तो अब यहां पे गैप्स कितने हैं? तीन। बुक्स कितनी है? तीन। अरेंज कैसे करेंगे? थ्री फैक्टोरियल। तो यहां पर आपको फर्दर अरेंजमेंट इसके अंदर मल्टीप्लाई करना होगा, जो यहां करने की जरूरत नहीं पड़ रही थी, क्योंकि यहां पर हमारे पास में जो बुक्स अवेलेबल थी वो एक जैसी थी। ये वाला क्वेश्चन समझ में आया सर बच्चों को? Is this question clear? Is the solution clear? Yes. Seven factorial into eight C three into three factorial, seven factorial into eight C three into three factorial. Yes, alright. तो अगर आप ये कर पा रहे हो मतलब आपको यहाँ पे बातें क्लियर हो चुकी हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। आ, सर कैसे पता चलेगा कि मैं JEE Main, JEE में क्रैक कर सकता हूँ? आपको जब यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। And that is what is to be understood. और इसलिए तो ये सारे लेक्चर्स कंप्लीट है, इस बात को समझो। और किसी को अगर पता नहीं है तो अब आगे से मेरा काम कर दिया करो, ठीक है, बता दिया करो कि यार Unacademy JEE के ऊपर सारे लेक्चर्स कंप्लीट है, ठीक है। अ, बच्चों को क्योंकि अगर विश्वास नहीं होगा ना, विश-, विश्वास सब कुछ है। अगर आपको यहाँ पे बिलीफ नहीं रहेगा कि हाँ ये सब कंप्लीट है, तो आप यहाँ पे ढूंढते रहोगे हमेशा रिसोर्सेज को, ठीक है। तो पहले तो आपको ये विश्वास करना पड़ेगा। विश्वास कब आएगा? जब आप यहाँ पे किसी भी एक चैप्टर को उठाओगे, पूरी उसकी प्लेलिस्ट देखोगे और फिर जाके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करोगे, फिर आप अपने रेफरेंस बुक सॉल्व करोगे। आप यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपके सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। जब आप रेफरेंस बुक सॉल्व करोगे तो आपके वहाँ पे भी सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। आपको ये भी देखने के लिए मिल जाएगा कि यार प्रीवियस ईयर जो आपकी रेफरेंस बुक है उसके अंदर और कोई एडिशनल टॉपिक है ही नहीं। जो समीर सर ने यहाँ पे पढ़ाए हैं सारे टॉपिक्स, वो सारे ही टॉपिक्स यहाँ पर हैं, कोई एडिशनल टॉपिक बचा ही नहीं है। तो अब अगर कहीं पे आप अगर पे करके भी जाओगे तो वो बेचारा एजुकेटर आपको क्या पढ़ा लेगा? अगर आप पे करके जा रहे हो तो ऐसा तो नहीं कि नया टॉपिक क्रिएट करके आपको पढ़ा देगा, पढ़ाएगा तो वही ना जो हम यहाँ पर पढ़ा रहे हैं आपको। इसलिए यहाँ पर आपको जो है एक कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ ये सब कुछ है, ठीक है। ऑलराइट सर, पहले क्वेश्चन में eight C three upon three factorial नहीं कर सकते हैं क्या? Okay, so there is this query coming in पहले वाले क्वेश्चन में, uh, पहले वाले क्वेश्चन में इज दिस वाला क्वेश्चन, ठीक है। uh, पहले वाले क्वेश्चन में क्या नहीं कर सकते हैं? Eight C three, eight C three upon three factorial नहीं कर सकते हैं क्या? Eight C three upon three factorial नहीं करेंगे, eight C three into three factorial upon three factorial कर सकते हैं। यहां पर आप अगर चाहते हो तो आप ये लिख सकते हो कि आपने पहले गैप सिलेक्ट कर लिए, फिर तीन गैप में तीन लोगों को अरेंज करने की आपके पास में ऑप्शंस क्या हैं। तीन गैप में तीन बुक्स को अरेंज करने के लिए आप यहाँ पे सोचते हो कि आपके इसमें थ्री फैक्टोरियल वेज होना चाहिए, बट फिर आप देखते हो कि तीनों की तीनों बुक्स एक जैसी हैं, तो आपको यहाँ पे थ्री फैक्टोरियल से डिवाइड करना पड़ेगा। ये कर सकते हो। अब ये आपको अलग से लिखना है तो लिख लो, three factorial upon three factorial ये कर सकते हो, ठीक है। Don't miss out on the top वाला फैक्टोरियल। जैसे कि यहां पर हमने सेवन फैक्टोरियल के नीचे टू फैक्टोरियल फाइव फैक्टोरियल क्यों किया? क्योंकि आपकी दो चीजें एक जैसी थी और पांच चीजें एक जैसी थी। तो अब यहाँ पे फिर से तीन जो आपके गैप्स हैं उसमें आप अगर तीन चीजों को अरेंज करोगे तो आंसर तो वैसे थ्री फैक्टोरियल आना चाहिए, but then you will realise कि तीनों की तीनों बुक्स आपकी एक जैसी हैं, तो आप फर्दर थ्री फैक्टोरियल से डिवाइड कर सकते हो। अल्टीमेटली होगा क्या, अल्टीमेटली आपके इसमें आंसर तो वन ही आएगा। तो हम यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं कि चीजें अगर लाइक हैं तो आपको फर्दर अरेंज करने की जरूरत नहीं है। जितने तरीके से आप यहाँ पे गैप सेलेक्ट कर रहे हो वहीं पे आपका क्वेश्चन खत्म हो गया। लेकिन अगर चीजें डिस्टिंक्ट है तो गैप सेलेक्ट करने के बाद में आपको फर्दर गैप में अरेंजमेंट करने की यहां पर जो है वैल्यू मल्टीप्लाई करनी होगी, ठीक है। तो यहां पर इंपॉर्टेंट इसका मतलब यह है कि मैं आपको बता दूं कि यहां पर क्या हुआ है, ठीक है। ये इनिशियल अरेंजमेंट है, ठीक है, ये पी एंड सी का अरेंजमेंट है, ठीक है, ये फिजिक्स और केमिस्ट्री का अरेंजमेंट है। फिर ये क्या है, ये गैप का सिलेक्शन है, सिलेक्शन ऑफ गैप है, सिलेक्शन ऑफ गैप। और ये क्या है, ये है आपका basically arrangement inside the gap.
inside the gaps, ठीक है। तीन गैप्स हैं, मतलब तीन पोजीशंस हैं, वहां पर आपको अब तीन मैथमेटिक्स की बुक्स को बिठाना है, तो आपको फर्दर थ्री फैक्टोरियल यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। Let us let us try this question. ये वाला भी हमारे पास में जो इमेजिनेशन वाला सिनेरियो है वो ऑलरेडी क्लियर है, इमेजिनेशन, इमेजिनेशन वाला सिनेरियो ऑलरेडी क्लियर है, तो इसी को लेके हम अपने आइडियाज को फर्दर स्ट्रेंथन करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। Alright, so let us start with this. पहला केस क्या बोल रहा है ये, in how many ways the letters of the word imagination be arranged such that both A's are separate. इसके पिछले वाले में क्या था, बोथ एज आर टुगेदर, है ना। तो बंडल मेथड में टुगेदर वाले सिनेरियो सॉल्व होते हैं और गैप मेथड में सेपरेट वाले सिनेरियोस आपके सॉल्व होते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर जहां तक मुझे याद आ रहा है हमारे पास में तीन आईज हैं इस सिनेरियो में, दो हमारे पास में एन्स हैं, दो हमारे पास में एज हैं, and we also have M G T O, है ना, अलॉन्ग विद दिस। तो ये हमारे पास में अवेलेबिलिटी है। अब क्योंकि यहाँ पर बोल रहा है कि बोथ एज आर सेपरेट, तो दिक्कत किसको है, ए को है, तो इसको बोलेंगे साइड में हटो तुम पहले, है ना, तुमको दिक्कत है ना, तो तुमको थोड़ा लेट यहाँ पे हम अपनी सीट प्रोवाइड करेंगे। कहाँ पर अरेंज होगे, कहाँ पे बैठोगे वो बाद में, पहले हम किसको बैठाएंगे, पहले हम यहाँ पर उनको बैठाएंगे जिनको दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो क्या करेंगे यहाँ पर आई आई I N N और एम जी टी ओ, ये देखेंगे कि ये जो हमारे पास में अवेलेबिलिटी है, पहली बात तो ये कितने की है, तो हमारे पास में टोटल नाइन है ना, है ना, पांच और चार नौ, तो हमारे पास में ये नाइन है, nine factorial upon three factorial two factorial. क्यों थ्री फैक्टोरियल टू फैक्टोरियल, तीन एक जैसे दो एक जैसे। तो पहले तो मैंने यहां पर क्या है, जिनको दिक्कत नहीं है, जो कहीं पर भी बैठने के लिए रेडी है, किसी के भी साथ में बैठने के लिए रेडी है, उनको हमने पहले अरेंज कर दिया, ठीक है। देन हम ये सोच रहे हैं कि यार अब ये जो दो ए है ना, नखरे दिखा रहे हैं, हम साथ में नहीं बैठेंगे, है ना, उनको बैठा दें। अब क्योंकि उनको साथ में नहीं बैठना है, है ना, तो आप यहाँ पे बीच में ऐसा इमेजिन करो कि आपके लाइन से सारे दोस्त बैठे हुए हैं, ठीक है, nine friends are already sitting, दो दोस्तों को दिक्कत है, तो आप क्या कर रहे हो, उनके बीच में कहीं चेयर डाल रहे हो, है ना, कोई भी दो दोस्त हैं उसके बीच में जो गैप है उसमें आपने चेयर डाल दिया, ठीक है, बोला कि यहाँ पे बैठ जाओ, फिर एक और गैप में चेयर डाल दिया, दूसरे दोस्त को बोला यहाँ पे बैठ जाओ, तो ऑब्वियसली क्या वो साथ में आ सकते हैं? नहीं आ सकते। एटलीस्ट एक दोस्त तो बीच में होगा। आप ये गारंटी कर रहे हो, गैप में बैठाकर आप ये गारंटी कर रहे हो कि उनके बीच में कम से कम एक दोस्त तो होगा ही होगा, ठीक है। कम से कम एक दोस्त का मतलब क्या है कि अगर आपने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, तो these are also two gaps, but these are not consecutive. Gaps can never be consecutive. Gaps के बीच में एक पर्सन तो आएगा ना, तभी तो गैप क्रिएट <laughs> हुआ है, है ना, नहीं तो गैप ही नहीं होता, वो दो अलग अलग गैप होते ही नहीं। तो हम यहाँ पर फिर से वही काम करेंगे, अब हम गैप्स का सिलेक्शन करेंगे, है ना। सिलेक्शन ऑफ गैप कैसे होगा, यहाँ पर आपके इसमें नौ ऑब्जेक्ट्स हैं, तो वी कैन गारंटी कि दस गैप्स होंगे। काउंट कर लो, करना है तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, हमारे पास में दस गैप्स हैं, ठीक है। सो दस गैप्स में से आप क्या करोगे, दो गैप्स का सिलेक्शन करोगे। अब फिर से आप यहाँ पे जो गैप्स में डालना चाहते हो वैल्यू, वो दोनों सेम है। आप यहाँ पे अल्टीमेटली एज डालना चाहते हो, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे एज डालना चाहते हो ठीक है, तो पता नहीं चलता कि आपने ये वाला ए यहाँ पे डाला है कि ये वाला ए यहाँ पर डाला है। ए और ए इन दो लोकेशंस में चले गए, तो इसलिए फर्दर यहाँ पर मैंने फर्दर मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई कुछ नहीं किया। जैसे कि पिछली बार मुझे मल्टीप्लाई करने की जरूरत पड़ी थी because this time around the mathematics books were distinct. इसके पहले मल्टीप्लाई नहीं करा था क्योंकि मैथमेटिक्स बुक्स वर सेम। ठीक है, ऑलराइट, सो गैप मेथड में हम यहाँ पे फर्दर है ना अंदर जाते हैं और समझते हैं क्या हो सकता है। No two I's are together, okay. So अगर मैं यहाँ पर सेकंड वाला सिनेरियो डिस्कस करूं, no two I's are together, तो इस बार आई को दिक्कत है, आई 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 तीन आई है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, बाकियों को जिनको दिक्कत नहीं है N N A A and M G T U, जिनको दिक्कत नहीं है पहले उनको बैठा दो, क्या दिक्कत है, जिनको दिक्कत नहीं है पहले उनको बैठा दो। ऑलराइट, अगर मैं यहां पर बैठाऊंगा इनको तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, मैं यहां पर एट फैक्टोरियल से अरेंज करने के बारे में सोच रहा था, लेकिन फिर मुझे पता चला कि थोड़ा लॉस हो रहा है, मुझे लॉस वाली फीलिंग आई क्योंकि ये दोनों एक जैसे हैं तो इनका अरेंजमेंट मैटर नहीं करेगा, ये दोनों एक जैसे हैं इनका अरेंजमेंट भी मैटर नहीं करेगा। तो हमने ये basically number of arrangements report किए कि आई को छोड़ के हम यहाँ पे कितने तरीके से बाकियों का अरेंजमेंट कर सकते हैं। ठीक है, ऑलराइट, नेक्स्ट मैं यहां पर सोचूंगा कि यार अब एट हैं तो हमारे पास में नाइन गैप्स आए होंगे, नाइन गैप्स जो हमारे पास में आए हैं उसमें से ऐसा करते हैं तीन गैप्स को सिलेक्ट करते हैं, और अगर मैंने यहां पे तीन गैप्स को सिलेक्ट किया है तो वहां पर तीन आईज अगर जाएंगे तो क्या फर्क पड़ेगा। तीन आईज अगर मेरे पास में जा रहे हैं तो पता नहीं चल रहा है कि कौन से लोकेशन पे कौन सा आई गया है, क्योंकि आईज आर आइडेंटिकल। ठीक है, आप किन्हीं भी तीन पोजीशंस पे अपने आईज को भेज सकते थे। फॉर इंस्टेंस मैंने यहाँ पे जहां पे एरो लगा के दिखाया आपको, ठीक है, वहां पे लेटर से आपने डालने का सोचा, this is one of the scenarios which can be generated. कौन सा scenario? N N I A A I M G T O I. This is one of the arrangements from the letters of the word imagination, जहां पर आई साथ में नहीं आए हैं। सही है। So eight factorial upon two factorial two factorial के साथ में हमने क्या किया यहाँ पे फर्दर नाइन सी थ्री कर लिया है। ठीक है, सो फंडे यहाँ पर लाइव चैट में आप सारे बच्चे जो हैं आ, क्योंकि आंसर साइड बाय साइड बताते जा रहे हो, मतलब मुझे कॉन्फिडेंस आ रहा है कि यार आपको चमक रही है चीजें, है ना। I can say this with confidence कि यार अगर आप मेरे साथ साथ आंसर दे पा रहे हो तो ये तो बहुत ही बढ़िया बात है। ठीक है, देखो अगले वाले केस को आंसर कर पा रहे हो क्या? <laughs> अगला वाला केस थोड़ा अच्छा है, ध्यान से करना। ठीक है, two eyes are together but separated from third eye. Two eyes are together but separated from the third eye. Two eyes are together but separated from the third eye. This is our third case. तो लगभग यही सिनेरियो बनेगा, लेकिन क्योंकि यहां पर मैं दो आईज को साथ में भी रखना चाहता हूं तो I will create a bundle. तो यहां पर आपको गैप भी करना है और बंडल भी करना है। ठीक है, क्योंकि देखो इसके अंदर दोनों चीजें आ गई है ना। सेपरेट तो रखने के लिए वो बोल ही रहा था टुगेदर बट सेपरेट, एक जगह टुगेदर लिखा है और एक जगह सेपरेट लिखा है। टुगेदर मतलब बंडल और सेपरेट मतलब गैप मेथड। ठीक है, तो क्वेश्चन पढ़ के समझ में आ गया कि यहाँ पर दोनों आइडियाज हमें इनकॉर्पोरेट करने होंगे। So we have one bundle जिसके अंदर दो आईज हैं and we have one single eye also.
सो हमारे पास में कितनी एंटिटीज है अभी? हमारे पास में दो ही एंटिटीज है, ठीक है। This time around we have only two entities, but otherwise हमारा जो अरेंजमेंट है that is, uh, pretty same, है ना। यहाँ पर इनिशियली जिनको दिक्कत नहीं है, N N then A A and M G T O, इनको दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हमने इनको अरेंज करने का तरीका जो है पहले से लिखा हुआ है, I guess उसी को कॉपी कर लेते हैं। 8 फैक्टोरियल अपॉन 2 फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल, इतने तरीके से आप बेसिकली जो है इन चीजों को अरेंज कर सकते हो जो हमने यहाँ पे ग्रीन कलर से लिखी हुई है। अब 9 में से क्या करेंगे, 9 में से हम यहाँ पे बस दो ही गैप सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि हमारे पास में दो ही एंटिटीज हैं, तीन गैप नहीं सिलेक्ट करेंगे। हमारे पास में एक आई है और एक डबल आई है, एक आई है और एक डबल आई है, दो ही एंटिटीज हैं। तो हम यहाँ पे, अ, 9 में से दो गैप्स सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। बट क्वेश्चन यहाँ एंड नहीं होता, क्योंकि आपकी जो यहाँ पे दोनों एंटिटीज बनी हैं वो डिस्टिंक्ट है। So if you put two I's here और if you put two I's here, ये दोनों अलग-अलग वर्ड्स क्रिएट करेंगे, यस और नो। जबकि इस केस में क्या हो रहा है, अगर आपने ये वाला आई यहाँ पे, ये वाला आई यहाँ पे, ये वाला आई यहाँ पर रखा, या फिर आपने ये वाला आई यहाँ पे, ये वाला आई यहाँ पे, ये वाला आई यहाँ पर रखा, दोनों सेम वर्ड हैं, इसलिए ये जो गैप्स में अरेंजमेंट है वो फर्दर आपके आंसर को चेंज नहीं कर रहे हैं। यहां तक हमने जो आंसर निकाला वही हमारा आंसर है, लेकिन इसके अंदर अभी और अलग-अलग केसेस बनाए जा सकते हैं। Even if I have arranged one possibility, है ना, जैसे कि यहाँ पे N N A A M G two O, ये लिटरली एक पॉसिबिलिटी है। This is one of the cases which we have correctly written down. I have already selected the gaps, but still there are two different answers which I can generate out of this selection. क्योंकि मैं दोनों आई को यहाँ पे और एक आई को यहाँ पे, या फिर दोनों आई को यहाँ पे और एक आई को यहाँ पे डाल के अलग-अलग वर्ड्स बना सकता हूँ। So that is what we need to include further. 2 factorial आपको यहाँ पे फर्दर इंक्लूड करना पड़ेगा। समझ में आया? इंटू 2 फैक्टोरियल भी होना चाहिए। छोटी-छोटी बातें हैं, लेकिन ध्यान रखो। यस सर, पीवाईक्यू क्वेश्चंस नहीं बन रहे हैं? अरे, अ, ओमकार, ऐसा आपने जो है पहली बात तो टेंशन नहीं लेना चाहिए। अ, पीवाईक्यू क्वेश्चंस बिल्कुल बनेंगे। आप यहाँ पे, अ, जो है क्लास इलस्ट्रेशंस एक बार फिर से रिवाइज कर लिया करो। अ, होता क्या है, है ना, ये प्लस पे भी एक बच्चा मुझसे पूछ रहा था तो मैंने उसको भी यही गाइड किया था। आप अगर यहाँ पे लेक्चर्स को केवल देख रहे हो और आपको अगर लगता है कि यार मुझे तो सब कुछ याद ऑलरेडी है, then you might be wrong. क्या आपको मतलब वाकई सब कुछ याद है while you are solving the question? क्या आपको क्लास इलस्ट्रेशन में डिस्कस किए सारे के सारे इलस्ट्रेशंस में जो आइडियाज आपको दिए गए हैं वो क्या वाकई आपके दिमाग में on the top of your head हैं? हो सकता है कि नहीं है। इसलिए जब जरूरत पड़ रही तो आप उसको जो है इस्तेमाल नहीं कर पा रहे और फिर आपको लग रहा है कि पीवाईक्यू सॉल्व नहीं हो रहा है, क्योंकि अगर मैंने आपको सब कुछ पढ़ा दिया है और आपके क्वेश्चंस जो पीवाईक्यूज हैं वो भी अगर उस कॉन्टेंट पे ही बेस्ड है तो बनना चाहिए, ठीक है। एक आध दूसरा क्वेश्चन हो सकता है जो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है कि आपको पता नहीं चल रहा है एग्जैक्टली कौन से टॉपिक का है, वो बात अलग है। बट अदरवाइज जो पूरा का पूरा आपका सिलेबस अगर आपने पढ़ लिया तो आपको दिक्कत कहाँ आ सकती है, आ ही नहीं सकती, ठीक है। तो आप यहाँ पर इस कॉन्फिडेंस के साथ में अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करें, ठीक है।
सिलेबस कंप्लीट हो रहा है, can I get 99 percentile in my first Feb? Coaching में आपका फिफ्टीन फेब को खत्म हो रहा है सिलेबस जिग्नेश, तो फिर आप jee live daily 3.0 ही फॉलो कर लो, क्योंकि हमारा तो नवंबर में खत्म हो जाएगा, ठीक है। मैक्स टू मैक्स यहाँ पर जो है कुछ एक दिन फर्दर एक्सीड हो सकते हैं, बट uh, जहाँ तक मुझे लगता है, जहाँ तक प्लानिंग है, वी आर ट्राइंग कि नवंबर एंड तक खत्म हो जाए, ठीक है। सो फिफ्टीन तक का आपको वेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Fifteen Feb is too late, too late, fifteen Feb is too late, ठीक है। आप यहाँ पे, लेकिन अगर Dropper हैं तो आपको यहाँ पे ऑब्वियसली अगर आप अभी पढ़ना स्टार्ट करोगे तो ऑब्वियसली आप जो है दिसंबर एंड तक खत्म नहीं कर सकते, जनवरी भी आपको यहाँ पे इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। टू फैक्टर वाला समझ में नहीं आया रीमा? यस, आप यहाँ पर ये बताओ कि क्या है ना, आपके पास में एक बंडल के अंदर दो चॉकलेट्स हैं, है ना, और एक बंडल के अंदर एक ही चॉकलेट है, ठीक है। मैं अगर आपको दो चॉकलेट वाला बंडल दूंगा तो आप ज़्यादा खुश होगे कि कम खुश होगे? ज़्यादा खुश होगे, है ना। और अगर मैं एक वाला दूंगा तो कम खुश होगे, खुश तो तभी हो जाओगे लेकिन कम खुश होगे, ठीक है। तो वही है ना, ये अलग अलग एंटिटीज, ये डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स हैं, ये दो दो चॉकलेट्स का एक सिंगल बंडल है, जबकि वहां पर एक सिंगल चॉकलेट है। तो क्या इससे फर्क पड़ेगा कि मैंने यहां पर दो चॉकलेट्स इस गैप में दिए हैं या फिर इस गैप में दिए हैं? यस, फर्क पड़ेगा ना, क्योंकि अगर मैं दो चॉकलेट्स यहां पर डालूंगा, दो आईज अगर मैं यहां पर डालूंगा तो मेरे पास में क्या बनेगा? N N I I A A M I G T O. जबकि अगर मैं दो आईज यहां पर डालूंगा तो मेरा वर्ड कौन सा बनेगा? N N I A A M I I G T O. तो मैंने पहले जो बोला था और बाद में जो बोला, ये दोनों का जो है अलग वर्ड है, इनका अरेंजमेंट क्योंकि इसके अंदर आईज का अलग अलग है, ठीक है। सो वो बेसिकली यहाँ पर टू फैक्टर लें कि हम इन दो एंटिटीज को इन दो पोजीशंस पे दो अलग अलग तरीके से अरेंज कर सकते हैं, ठीक है। दो पोजीशंस, दो एलिमेंट्स कितने तरीके से अरेंज किए जा सकते हैं? टू फैक्टोरियल वेज में अरेंज किए जा सकते हैं, ठीक है। Alright, but there is one more question कि हम यहाँ पे चाहते हैं अगर वॉवल्स और कॉन्सोनेंट अल्टरनेट हो, ऑल्टरनेट हो वॉवल्स एंड कॉन्सोनेंट्स, तो इसकी गारंटी हम कैसे ले सकते हैं और उसका आंसर क्या होना चाहिए? जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि यार अभी इन दोनों गैप्स में अगर मैंने आई डाले हैं तो फिर आपके दो एन एक जैसे हैं, एन एक साथ हैं, आपके दो ए एक साथ हैं, है ना, दो आई भी यहाँ पे कहीं ना कहीं एक साथ आने वाले हैं, तो वॉवल्स और कॉन्सोनेंट्स यहाँ पे साथ साथ में लिखे हुए हैं। अगर मैं यहाँ पर एक गारंटी करना चाहता हूँ कि मेरे वॉवल्स और कॉन्सोनेंट्स ऑल्टरनेट हो, तो मैं यहाँ पे पोजिशनिंग के बारे में सोच सकता हूँ, ठीक है। Now this is a different kind of approach, तो यहाँ पर भी समझने की कोशिश करें सारे बच्चे। हमारे पास uh, जो है ये स्टडी करना पड़ेगा हमें कि हमारे पास वॉवल्स कितने हैं और कॉन्सोनेंट्स कितने हैं, ठीक है। I guess that is very easy to do. हम अगर यहाँ पे वॉवल्स की बात करेंगे तो हमारे पास में वॉवल्स कितने हैं, हमारे पास में वॉवल्स कितने हैं, ठीक है। अगर मैं वो देखूँ तो मेरे पास में आई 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 ए ए और एक ओ है, ठीक है। और अगर मैं कॉन्सोनेंट्स की बात करूँ तो मेरे पास में क्या है, कॉन्सोनेंट्स मेरे पास में कितने हैं, कॉन्सोनेंट्स मेरे पास में दो एन है, फिर एम जी टी है, दो एन है, फिर एम जी टी है। This is what I have right now. मैं यहां पर चाहता हूं तो वॉवल कॉन्सोनेंट, वॉवल कॉन्सोनेंट यहां पर जो है ऑल्टरनेट आए। Question is vowels and consonants are alternate, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे ऑल्टरनेट करना चाहता हूं वॉवल्स एंड कॉन्सोनेंट्स को, तो मैं क्या सोच पाऊंगा कि चलो ठीक है वॉवल से स्टार्ट कर देते हैं। आप यहाँ पर वॉवल फिर कॉन्सोनेंट, वॉवल फिर कॉन्सोनेंट, वॉवल फिर कॉन्सोनेंट, वॉवल फिर कॉन्सोनेंट, ऐसा अरेंज कर देना, ठीक है। एक दो तीन चार पांच और फिर एक और, ठीक है। तो और एक चाहिए होगा मेरे ख्याल से, एक दो तीन चार पांच वॉवल और कॉन्सोनेंट। ये अगर आप करोगे तो आपको यहाँ पे काम हो जाना चाहिए। अब यहाँ पर देखो कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। ऐसा भी तो हो सकता है कि आप यहाँ पे कॉन्सोनेंट से स्टार्ट करना चाह रहे हो। अगर आप कॉन्सोनेंट से स्टार्ट करोगे तो क्या होगा, consonant vowel consonant vowel consonant vowel consonant vowel consonant vowel consonant vowel. आप बेसिकली या तो ऊपर वाले पैटर्न को नोटिस करोगे क्योंकि ऑल्टरनेट बोला हुआ है उसने, उसने बोला हुआ है कि ऑल्टरनेट होना चाहिए, तो आप यहाँ पे या तो वी से स्टार्ट करके ऑल्टरनेट करना स्टार्ट कर दोगे या फिर सी से लेकर आप ऑल्टरनेट करना स्टार्ट कर दोगे। तो कौन सा वाला सिनेरियो यहां पर हमारा सही हो सकता है, इसके ऊपर भी आपको बेसिकली सोचना चाहिए, ठीक है। We have six vowels and only five consonants, तो ये कम है, कॉन्सोनेंट्स हमारे पास में कम है, ठीक है। तो अगर मैं अगर मैं ऊपर वाला सिनेरियो देखता हूं तो शायद ये सिनेरियो मेरे लिए काफी है ना यूजफुल रहेगा, जहां पर मेरे पास में एक दो तीन चार पांच और छह वॉवल्स रखने की जगह है। And then I will also keep first second third fourth and fifth, इसको मैं हटा देता हूं यहां से। ऑल्टरनेट अगर मैं कर रहा हूं तो ये जरूरी थोड़ी है कि मैं एंड तक जाऊं। कॉन्सोनेंट मेरे पास में खत्म हो गए तो मैं वाली प्लेस पे कोई कॉन्सोनेंट डालने की मूड में हूं ही नहीं। तो ये जो ऊपर वाला सिनेरियो, इसके अंदर आप देखो कि आपका जो यहाँ पर एडिशनल वॉवल आ रहा है वो हेल्पफुल क्यों है, क्योंकि आपका वॉवल से स्टार्ट हो रहा है, वॉवल से ही एंड हो रहा है। लेकिन अगर आप नीचे वाले के अंदर देखते हो तो नीचे वाले में आप अगर यहाँ पे कॉन्सोनेंट के साथ में अपनी गिनती स्टार्ट कर रहे हो तो आपने एक कॉन्सोनेंट एक वॉवल, एक कॉन्सोनेंट एक वॉवल, एक कॉन्सोनेंट एक वॉवल लिखा, फिर आपने जब येलो कॉन्सोनेंट लिखा, consonant one two three four and five, तो यहाँ के कॉन्सोनेंट आपके खत्म हो गए। अब अगला कॉन्सोनेंट आपके पास में है ही नहीं, ये वाला कॉन्सोनेंट आपके पास में है ही नहीं। अगर ये वाला कॉन्सोनेंट आपके पास में नहीं है तो होगा क्या, वॉवल तो तब भी है ना, वॉवल आपके पास में छह है, तो पहला वॉवल, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा वॉवल के साथ में क्या हो जाएगा, यहाँ पे कॉन्सोनेंट आई नहीं लेकिन वॉवल तो रखना ही पड़ेगा मुझे, तो ये दोनों वॉवल आपके बेसिकली पास पास आ जाएंगे। जबकि जब आप यहाँ पे कॉन्सोनेंट एंड में देख पा रहे थे तो कॉन्सोनेंट अगर है ही नहीं मेरे पास में अवेलेबल तो भी ऐसा मुझे प्रॉब्लम नहीं आई, क्योंकि इसके पहले सारे के सारे मैंने ऑल्टरनेट करवा लिए थे। जबकि यहां पर जो कॉन्सोनेंट अब मेरे पास में कम पड़ रहा है, that is actually creating this continuous vowel वाला सिनेरियो, एक के बाद एक वहां पे वो कॉन्सेक्यूटिव वॉवल्स आपके आ गए हैं, ठीक है। तो यहां से हमने क्या सीखा कि जब भी हमारे पास में जब भी हमारे पास में ऑल्टरनेट वाला सिनेरियो होगा, हम पहले यहाँ पे पोजीशंस चेक करेंगे।
कि यहाँ पर आपकी जो पोजीशन है वॉवल्स और कॉन्सोनेंट्स की वो कैसी कैसी हो सकती है। अगर दोनों यहाँ पे पॉसिबल है तो दोनों केसेस ले लेता मैं। अगर कोई एक ऐसा वर्ड होता, ठीक है, जिसके अंदर जैसे कि इमेजिनेशंस, मैं अगर इसको प्लूरल कर दूं, अगर मैं बेसिकली इमेजिनेशन की जगह इमेजिनेशंस कर दूं, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, बराबरी का मुकाबला हो जाएगा। अब हमारे पास में यहाँ पे कॉन्सोनेंट्स भी छह हैं और हमारे पास में वॉवल्स भी छह हैं, तो उस केस में आपका ऊपर वाला केस भी इफेक्टिव है और नीचे वाला केस भी इफेक्टिव है। इधर we will do this और we will do this, but right now we don't have this ना, तो हमारे पास में एक सिनेरियो एक्चुअली मिस आउट हो गया, right. So let us select the correct scenario first. So this is the correct scenario and this we will ignore, this we will ignore. अब यहां पर जैसे मैं आपको पहले वाले सिनेरियो को करेक्ट लेने के लिए बोल रहा हूं, तो आपके यहां पे वॉवल्स की लोकेशन ऑलरेडी सेट हो चुकी है। अब वॉवल्स को अब जो है first third fifth, first third fifth and seventh and ninth position पे ही बस डाल सकते हो, है ना। यही ऑर्डर में बेसिकली आप अपने वॉवल्स को डालोगे एंड इलेवेंथ पोजीशन पे ही आप अपने वॉवल्स को डालोगे। तो आपके इसमें यहाँ पे स्पेसिफिक पोजीशंस है 1 2 3 4 5 6, आपके इसमें स्पेसिफिक यहाँ पे अवेलेबल लेटर्स हैं। तो आप पांच पोजीशन पे, आप छह पोजीशंस पे छह चीजों को अरेंज करना चाहते हो। छह पोजीशंस पे जो भी लिखा हुआ है वो आपकी छह पोजीशंस है। छह पोजीशंस पे छह आप अवेलेबल लेटर्स को अरेंज करना चाहते हो तो कितने से करोगे, सिक्स फैक्टोरियल वेज में करोगे। लेकिन उस अरेंजमेंट को करते समय आपको थोड़ी सी लॉस वाली फीलिंग आएगी, क्योंकि यहां पर तीन आई और दो ए एक जैसे हैं। एंड then आप क्या करोगे, अब जो कॉन्सोनेंट्स वाली पोजीशंस है उन पे आप अरेंज करोगे। कॉन्सोनेंट्स वाली पोजीशन आपके उसमें यहाँ पे पांच है, राइट, पांच आपके उसमें अवेलेबल लेटर्स हैं। तो फाइव फैक्टोरियल में आप अरेंज करने की सोच रहे थे, लेकिन उसके बाद में आपके दो एन्स एक जैसे हैं, इसलिए आप फर्दर यहाँ पे लॉस वाली फीलिंग के साथ में टू फैक्टोरियल से डिवाइड करोगे, ठीक है, क्लियर है। Six factorial upon three factorial two factorial five factorial upon two factorial, yes, ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। This is the right answer for this particular question. चमका सारे बच्चों को कॉन्फिडेंस आ रहा है? Yes, bundle method gap method दोनों पे ही कॉन्फिडेंस आया। एक बार इस क्वेश्चन को करते हैं, ये क्वेश्चन फर्दर आपको कुछ नया सिखाएगा, ठीक है। बढ़िया सवाल है ये भी, देखने में बहुत छोटा क्वेश्चन है, लेकिन अगर आप ये कर लोगे सही तरीके से तो आप JEE एडवांस का क्वेश्चन भी कर लोगे। I guess इसके बाद मैं JEE एडवांस का क्वेश्चन कराऊंगा आपको, ठीक है, आई थिंक यस, हाँ, इसका JEE एडवांस का क्वेश्चन कराऊंगा। अगर ये वाला क्वेश्चन आप समझ लोगे तो आपसे वो वाला JEE एडवांस का क्वेश्चन भी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर भी एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो भी हमें डिस्कस करना है, ठीक है।
ऑलराइट, 15 मिनट को हो रहा है syllabus complete, but I am revising daily and making short notes. हाँ, यस यस यस, बिल्कुल यार, अ, जग-, जिग्नेश, आपका यहाँ पे जो, अ, प्रोसेस है बिल्कुल सही है, राइट। अगर आप कंसिस्टेंट एफर्ट्स लगा रहे हो तो JEE Main तो आपको बहुत सिंपल लगेगी। मैं हर बार यहाँ पे जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनको ये तो कहता हूँ कि आप बस रेगुलर भी अगर हो ना तो भी आप यहाँ पे बहुत सारे बच्चों से ऑलरेडी आगे निकल चुके हो, और उसी के ऊपर आप अगर यहाँ पे रिवाइज भी कर रहे हो, अगर प्रैक्टिस भी कर रहे हो side by side, then you are definitely going to crack 99 percentile. लेकिन आप और हायर एम करो, और हायर एम करो, अ, ताकि अगर पॉसिबल हो तो वो भी अचीव हो जाए, है ना। तो आपने कोशिश तो हमेशा करना चाहिए कि यार हम तो 100 परसेंटाइल की कोशिश करते हैं, फिर 99 आ जाएगा तो we are still okay with it, ठीक है। लेकिन अपने साइड से यहाँ पर जो है आपने कोशिश हमेशा बेस्ट की करना चाहिए। आपने कोशिश करना चाहिए कि हम तो बिल्कुल यहाँ पर जो है आईआईटी बॉम्बे से कंप्यूटर साइंस ही करना चाह रहे हैं, ठीक है। फिर अगर नहीं भी हो रहा है, अगर आपको लेटर से यहाँ पे आईआईटी, अ, लेटर से पटना से आपको केमिकल करना पड़े या जो भी, मतलब बेसिकली, तो भी वो बुरा <laughs> थोड़ी है। पीपल वुड, पीपल वुड बी, है ना, so crazy getting that particular, uh, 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 college and branch. Uh, लेकिन आपको ऐसा फील हो सकता है कि यार मैंने तो यहाँ पे टारगेट कुछ और किया था, लेकिन अब जो है, uh, मुझे तो ये मिल रहा है। बट आपको समझना पड़ेगा कि यार बहुत सारे लोगों को वो भी नहीं मिल रहा है, बहुत सारे लोगों को वो भी नहीं मिल रहा है। So you are anyways in a good position. जैसे कि मेरे भी जब यहाँ पे आईआईटी में सिलेक्शन हुआ था तो मुझे काफ़ी दुख हो रहा था उस दिन, खुशी नहीं हो रही थी उस दिन, मुझे दुख हो रहा था। अगले दिन खुशी हो रही थी, समझ रहे हो। मुझे उस दिन खुशी नहीं हो रही थी, मुझे अगले दिन खुशी हो रही थी, क्योंकि उस दिन मैं ये सोच रहा था, मैं अपने पर्सपेक्टिव से सोच रहा था कि यार मैंने इतनी मेहनत करी और मेरी यहाँ पर जो है, अ, जो रैंक आई है, अ, 3280 रैंक आई थी मेरी, 3280। तो यार ये रैंक तो यार, अ, मेरी मेहनत के सामने तो बहुत ख़राब है। मैंने तो मेहनत करी थी यहाँ पे टॉप 1000 में आने की, टॉप 500 में आने की, और वो मेहनत मैं बेसिकली जो है रैंक में कन्वर्ट नहीं कर पाया, इसका दुख था मुझे, ठीक है। लेकिन फिर एक दिन में जब हम सोचते हैं अपने जो है सभी दोस्तों के बारे में, है ना, जो हमारे साथ में बैठा करते थे, साथ में पढ़ा करते थे, ठीक है, और फिर उनके बारे में पता चलता है कि यार उनका तो हुआ भी नहीं सिलेक्शन, ठीक है, तो फिर रियलाइज होता है कि यार सही का, हो, सही हो गया, मतलब इतना भी हो गया तो भी सही हो गया है, because all over India की बात चल रही है। ऑल ओवर इंडिया में अगर आप 3000 भी रैंक ला रहे हो तो आप एक्चुअली काफ़ी अच्छा कर चुके हो। ये रियलाइज हमें थोड़ा लेट होता है, इंस्टेंट हमें थोड़ा सा रिग्रेट वाली फीलिंग ज़्यादा आती है, बट अल्टीमेटली you realise कि यार आप जब मेहनत कर रहे हो तो हो सकता है कि आपका जो रिजल्ट आए वो आपको ऐसा फील कराए कि आपकी मेहनत के अकॉर्डिंग आपका रिजल्ट नहीं आया, but whatever you are getting is better than a lot more students. आपने ये बेसिकली दिमाग में रखना चाहिए, ठीक है। एम तो लेकिन तब भी हायर ही करो, एम तो तब भी हायर ही करो, ठीक है। In how many ways uh, 5 boys and 3 girls stand in a queue such that no two girls are together? I guess पहला वाला क्वेश्चन तो अभी तक सारे बच्चों ने क्रैक कर लिया होगा। Let me check if some answers are there. Uh, पहले वाले का आंसर यहाँ पर बच्चा बता रहा है 63 into 5 factorial 3 factorial, समर ये आंसर बता रहा है। Then 5 factorial into 63 into, हाँ ओके, यहाँ पर बच्चे ने बस जो है लिखने का ऑर्डर चेंज किया।
बाकी I guess answer सही है आपका। आ, हमें यहाँ पर क्या चाहिए, no two girls are together, तो गर्ल्स को बोलो साइड में खड़े रहो अभी, ठीक है, तुमको दिक्कत है ना, तुम साइड में खड़े रहो, है ना। अब क्या है यहाँ पर बॉयज को बिठाते हैं फिर यहाँ पे, तो हमारे पास में पांच बॉयज हैं, B one, B two, B three, B four and B five, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में बेसिकली जो है हमने बॉयज को पहले बिठाने का सोचा है। तो क्या बॉयज डिस्टिंक्ट हैं? ऑब्वियसली इंसान डिस्टिंक्ट होते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स को पहले अरेंज भी करेंगे, इसको भूल मत जाना। ऐसा नहीं कि बस बॉयज को यहाँ पे रख दिया और अब इनके गैप्स जो है बीच में सिक्स उनके हिसाब से आपने क्वेश्चन करना स्टार्ट कर दिया, नहीं, आपको पहले बॉयज को बैठाना है। तो बॉयज क्योंकि डिस्टिंक्ट है इसलिए आप उनको फाइव फैक्टोरियल वेज में बैठाओगे, ठीक है। फिर आप देखोगे कितने गर्ल्स हैं, तो आपके इसमें तीन गर्ल्स हैं, G one, G two, G three, और तीनों के ही नखरे क्या हैं कि वो साथ में नहीं बैठना चाहती। अगर वो कोई भी no two girls are together साथ में नहीं बैठना चाह रही, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पे पांच बॉयज जो बैठे हुए हैं उनके बीच में यहाँ पे कोई तो तीन गैप्स सिलेक्ट करने की कोशिश करेंगे। Let us से फॉर इंस्टेंस ये तीन गैप सिलेक्ट किए, तो कैसे सिलेक्ट किए, मेरे पास में तो छह गैप्स थे, तो मैंने छह में से तीन गैप्स को सिलेक्ट किए। लेकिन अब क्योंकि गर्ल्स भी डिस्टिंक्ट हैं, तो कौन सी गर्ल कहां पे बैठी है, it will matter, that will create a distinct arrangement. इसलिए हम यहाँ पे उन तीन प्लेसेस में इन तीन गर्ल्स को बैठाने के भी अरेंजमेंट्स फर्दर मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। So that would be five factorial into sixty three into three factorial. अब इसका टोटल आंसर तो मुझे नहीं पता। अच्छा यहाँ पे वन फोर फोर जीरो जीरो ऐसा तो मैंने कभी लिखा नहीं, इसका आंसर हमेशा ऐसे ही लिखा है। आप लोग कैलकुलेट करो तो बहुत ही बढ़िया बात है, but the answer is this. Second वाला सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग सिनेरियो वैसे यहाँ पे, सेकंड वाला इज वेरी इंटरेस्टिंग, ठीक है। सेकंड वाले को हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। Okay, so let us let us try to imagine what will happen in the second scenario. Second scenario में ये क्या बोल रहा है? सेकंड सिनेरियो में बोल रहा है कि exactly two girls are together. अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि इसने बताया नहीं कि कौन सी दो गर्ल्स साथ में होना चाहिए, बस इतना ही बोला कि यार तीनों गर्ल हमें जो है साथ में नहीं चाहिए एंड uh, तीनों गर्ल्स अलग अलग भी नहीं चाहिए, हमें एग्जैक्टली दो गर्ल्स साथ में चाहिए। एग्जैक्टली दो गर्ल्स अगर मुझे साथ में चाहिए तो मुझे यहां पर बंडल मेथड और गैप मेथड दोनों का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। So to understand the second scenario पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा यार इसने क्वेश्चन थोड़ा सा ना और बेटर तरीके से पूछना चाहिए था, इसने हमें बताया नहीं कि कौन सी दो गर्ल्स साथ में होना चाहिए। तो हम पहले तो ये देखेंगे कि यार कौन से दो गर्ल्स को मुझे एक बंडल में डालना है, ठीक है। गर्ल्स का बंडल यहाँ पर जो हमारे पास में बनेगा, ठीक है, वो बंडल बेसिकली किस तरीके से बनेगा हमें पहले उसके बारे में सोचना चाहिए। तो हमारे पास में तीन गर्ल्स हैं, उसमें से दो गर्ल्स को मैं सिलेक्ट करके एक बंडल में डालना चाहता हूँ। सो हमारे पास में तीन सिनेरियोज बनेंगे, या तो मैंने जी वन जी टू का बंडल बनाया, या तो मैंने जी टू जी थ्री का बनाया, या फिर मैंने जी थ्री जी वन का बनाया। लेकिन हमें कोई ना कोई इमेजिन करने के लिए, सिनेरियो इमेजिन करने के लिए बेटर होगा कि हम किसी एक सिनेरियो को लिख लें। तो एक सिनेरियो आपके इसमें ऑब्वियसली जो हो सकता है वो क्या हो सकता है, फॉर एग्जाम्पल आपके इसमें एक सिनेरियो हो सकता है जहां पर आपने जी वन जी टू को बंडल में डाला है और अभी जी थ्री अलग होना चाहिए।
जी थ्री इनसे अलग होना चाहिए, जी थ्री इनके साथ में नहीं आना चाहिए। तो हम यहां पर क्या करेंगे, हम यहां पर ऐसे कुछ सोच सकते हैं, अगले पेज पे ले लेते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे लिख भी लेंगे सिनेरियोज के बारे में। G one G two let us say this is one of the case, है ना। जी थ्री हमने अलग करने की सोचा ताकि हम यहाँ पे क्वेश्चन को अच्छे तरीके से विजुअलाइज कर पाए, इसलिए हम ये चीज लिख रहे हैं। अब क्योंकि इनको नखरे तो अभी भी है ना, exactly two girls are together, तो इनको तो हमें बाद में बैठाना है, ठीक है। पहले हम क्या करेंगे, फिर से B one B two B three, B one B two B three B four and B five, पहले तो इनको अरेंज करेंगे। ये यहाँ पर जो है कोई यहाँ पर आपको प्रॉब्लम नहीं दे रहे हैं, तो फाइव फैक्टोरियल बेस में हम बॉयज को तो अरेंज कर ही लेते हैं। अब मेरे पास में एक्चुअली एंटिटीज कितनी हैं, मात्र दो ही एंटिटीज है मेरे पास, मात्र दो ही एंटिटीज हैं। तो हम क्या करेंगे, अब छह जो हमारे पास में यहाँ पे स्पेसेस क्रिएट हुए हैं, गैप्स क्रिएट हुए हैं, one two three four five and six, उसमें से हम दो गैप्स सिलेक्ट करेंगे, उनमें से हम दो गैप्स सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। और अब मेरे पास में जो भी दो गैप्स आए हैं, इन दो गैप्स में बेसिकली मैं अगर जी वन जी टू को यहां पे बैठाऊं या फिर जी वन जी टू को यहां पे बैठाऊं, क्या ये दोनों अलग अलग सिनेरियोज हैं? ऑब्वियसली ये दोनों अलग अलग सिनेरियोज हैं, ठीक है। तो यहां पर इसका मतलब दो प्लेसेस में दो एंटिटीज को अरेंज करने के तरीके कितने हैं, टू फैक्टोरियल, वो मुझे यहां पे मल्टीप्लाई करना होगा। But it does not end here, क्योंकि यहां पर आपका जो बंडल है उस बंडल के अंदर भी डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स हैं। तो लेट से मैंने डिसाइड कर लिया कि जी वन जी टू यहां पर आना चाहिए, जी थ्री यहां जाना चाहिए, लेकिन अभी यहां पर भी आइडिया है एक मेरे पास में कि या तो जी वन जी टू बैठेगी या फिर G two G one, G one G two या फिर जी टू जी वन। मतलब क्या करेंगे इसके अंदर फर्दर एक टू फैक्टोरियल मल्टीप्लाई करेंगे। ये टू फैक्टोरियल है जो रह जाता है, ये वो टू फैक्टोरियल है जो रह जाता है। आप यहां पर एक बार चेक कर लें कि आपने ये चीज लिखी या नहीं। श्रीजेश ने तो ये लिखा है, यस, थ्री सी टू किया है उस बच्चे, थ्री सी टू क्यों किया? हाँ, अच्छा थ्री सी टू भी तो लिखना है। ओ ओ thank you very much. Three C two भी तो लिखूंगा, पिछले पेज पे लिख दिया, इसके मतलब थोड़ी इस पेज पे नहीं लिखना है। अरे यार, सो, पहले तो मैंने थ्री सी टू से बंडल क्रिएट किया, पहले मैंने थ्री सी टू से बंडल क्रिएट किया, यस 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 एग्जैक्टली। जो पिछले पेज पे लिखा है वो भी हमें अगले पेज पे कैरी करना है। पहले हमने थ्री सी टू से बेसिकली ये सिनेरियो क्रिएट किया है ना, थ्री सी टू से ये सिनेरियो क्रिएट किया इस तरह का कोई, ठीक है। तो वो पहले हो चुका है, सिनेरियो क्रिएट हो चुका है। अब हमने देखा कि चलो अब हमें यहाँ पर जो है इनको बैठाना है, तो पहले हमने बॉयज को बैठाया फाइव फैक्टोरियल बेस में, फिर बॉयज पांच बैठ चुके हैं तो उनके बीच में गैप से छह, तो आपने सिक्स सी टू से दो गैप्स को सिलेक्ट किया। फिर उन दो गैप्स में आपने यहाँ पर एक बंडल और एक सिंगल गर्ल को बैठाया, लेकिन अब बंडल के अंदर भी आपने यहाँ पर जो है फर्दर अरेंजमेंट किए, ठीक है। ये इनसाइड द बंडल, ठीक है, इनसाइड द बंडल का अरेंजमेंट है, ठीक है। ये क्या है, ये अरेंजमेंट इन द गैप्स है, अरेंजमेंट इन द गैप्स. और ये क्या है, ये बेसिकली सिलेक्शन ऑफ गैप्स है, ये सिलेक्शन ऑफ गैप्स है।
ये क्या है? ये बॉयज का अरेंजमेंट है, ये अरेंजमेंट ऑफ बॉयज है। और ये क्या था? ये आपका बेसिकली क्रिएशन ऑफ बंडल था कि कौन सी दो गर्ल्स साथ में रहेंगी, तो ये हमने क्रिएशन किया है ऑफ बंडल, ठीक है। तो इस तरीके से बेसिकली आपको जो है स्टेप बाय स्टेप सारे क्वेश्चन को सॉल्व करना है। लेकिन इसके अंदर अल्टीमेटली स्टेप कितनी है आपको ये समझना पड़ेगा कि अल्टीमेटली स्टेप तो इसके अंदर एक ही है ना, यही जहां पे पूरा आंसर लिखा हुआ है यही स्टेप है, एक ही स्टेप है इसके अंदर, कोई ऐसा कैलकुलेशन नहीं है, ठीक है। सो बस पी एंड सी के सारे क्वेश्चंस में आप यही देखोगे कि हो तो जाएंगे सॉल्व काफी आसानी से अगर आपको इसमें यहाँ पे आइडिया क्लियर है तो, ठीक है। <laughs> 129606 सनी सिंह की ये आंसर आना चाहिए, ओके। <laughs> तो एक बार चेक कर लेना, यहाँ पर बच्चे बता रहे हैं कि ये सब मल्टीप्लाई करके 129600 आंसर आता है, but I am pretty much okay with this as well, ठीक है। थ्री सी टू वाला समझ में नहीं आया, रीमा सिंह थ्री सी टू वाला समझ में नहीं आया, देख लो बेटा एक बार फिर से देख लो। थ्री सी टू का आइडिया बेसिकली क्या है कि अगर आप चाहते हो कि दो गर्ल्स साथ में होना चाहिए, एग्जैक्टली दो गर्ल्स साथ में होना चाहिए, ठीक है। अब आप अपने दो और दोस्तों के बारे में इमेजिन करो, ठीक है। तो आप टोटल तीन हो, आप टोटल तीन हो, लेकिन आप में से दो ही एक साथ बैठ सकते हैं, ठीक है। जैसे आपके क्लास टीचर ने नोटिस किया कि आप जब तीनों साथ में बैठते हो तो ज़्यादा मस्ती करते हैं, और अगर तीनों अलग अलग बैठोगे तो बिल्कुल ही बोर हो जाते हो, ठीक है। तो क्लास टीचर ने बोला कि दो को साथ में बैठने की परमिशन है, तो कम से कम एक ही बोर होगी केवल, ठीक है। ऐसा कुछ सिनेरियो इमेजिन करो, मतलब समझ में आएगी बात आपको। तो एग्जैक्टली दो ही साथ में होना चाहिए, तीसरी भी अगर साथ में आ जाएगी तो मस्ती करोगे, ठीक है। तो तीसरी को अलग रखना है, लेकिन अब कौन से दो को यहां पर जो है साथ में रखा जाएगा, ये भी तो बात आपको सोचनी पड़ेगी ना। कौन सी है वो दो जो साथ में रहेंगी, कौन सी है वो जो अकेली रहेगी, ठीक है। सो हमने तीन में से पहले दो का सिलेक्शन किया और इस तरह के केसेस हमने जनरेट किए। तो यहाँ पर ये जो केसेस हैं वो आप लिखना चाहते हो तो ऐसे लिख सकते हो, जी टू जी थ्री साथ में आ गया और जी वन अलग हो गया, या फिर जी थ्री जी वन साथ में आ गई और आपका जी टू अलग हो गई, ठीक है। These are the three scenarios, these are the three scenarios जो बेसिकली हम यहाँ पे कहना चाहते हैं। अब इनमें से समझने के लिए एक सिनेरियो मैंने यहाँ पे टॉप पे लिख लिया, उनमें से एक सिनेरियो मैंने समझाने के लिए टॉप पे लिख लिया, तीनों सिनेरियो लिखेंगे तो और कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। बट वी शुड नो कि यहाँ पर बेसिकली तीन मल्टीप्लाई हमने करना है, थ्री सी टू हमने इसके अंदर मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। Alright, so everybody ready for advance question? Yes. Next chapter कौन सा होगा? बाइनोमियल थ्योरम होगा, सॉरी बाइनोमियल तो हो गया हमारा, नेक्स्ट चैप्टर हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर होगा, ठीक है। ऑलराइट, JEE एडवांस 2015 का क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, सारे बच्चे पढ़ें एक बार ध्यान से। फिफ्टीन फेब को हो रहा है।
आ, सर एक क्लियर आंसर देना सर, क्या करूं इसके अंदर? क्लियर आंसर दे तो दिया मैंने आपको, बिल्कुल सही कर रहे हो, करते रहो मेहनत, ठीक है, 2022 के लिए। बस ये मत करना कि आपका सिलेबस अगर 15 फेब को खत्म हो रहा है तो ये मत करना कि आ, मतलब बेसिकली 15 फेब को जो टॉपिक एंड होगा आपका, है ना, वो उसके साथ साथ जैसे टीचर बोलेगा कि अब खत्म हो गया, वैसे आपका भी खत्म हो जाना चाहिए सिलेबस। ऐसा नहीं कि अब मैं सर रिवीजन स्टार्ट करूंगा, है ना, मुझे अब जो अप्रैल में पढ़ाया गया तो वो तो मेरे को आता ही नहीं है, that would be not right, ठीक है, ऑलराइट। सर ये बताइए ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस पढ़ने के लिए ट्रिग्नोमेट्री पढ़ना पड़ेगा क्या? हाँ <laughs> ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पढ़ने के लिए ट्रिग्नोमेट्री पढ़ना पड़ेगा, बिल्कुल सही आप यहाँ पे सोच रहे हो आशु, ठीक है। अरे वाह, Harshad is back in live chat, Mahesh is also saying five is the answer, बहुत बढ़िया। कल ही क्या था श्रीजेश ने भी ये क्वेश्चन, अरे वाह बहुत ही बढ़िया बात है। तो आपको यहाँ पर ये फील आ रहा है ना कि जो थ्योरेटिकल अंडरस्टैंडिंग हम ले रहे हैं एग्जैक्टली उन पे ही बेस्ड क्वेश्चंस आ रहे हैं। अगर आप थ्योरी पढ़ लोगे तो आप सारे क्वेश्चंस निपटा सकते हो। बस यहाँ पे बीच में जो प्रैक्टिस वाला गैप है ना वो क्यों जरूरी है, क्योंकि ये कॉन्फिडेंस के साथ में जल्दी जल्दी सॉल्व करते आना चाहिए, ठीक है। आज आप सॉल्व कर लोगे, लेकिन क्या एग्जाम के माहौल में सॉल्व कर पाते? कर पाते। अगर आपने प्रैक्टिस अच्छे से की है, इस तरह के क्वेश्चंस आपने पहले देखे हुए हैं, है ना, बहुत बार किए हुए हैं, तो आपके लिए बिल्कुल यूजुअल क्वेश्चन है। देखो यहाँ पर क्या है, ठीक है, let n be the number of ways in which five boys and five girls can stand stand in a queue in such a way that all the girls stand consecutively, ठीक है। तो अगर मैं n का डिस्कशन अगर पहले करूं तो गर्ल्स मुझे एकदम साथ में चाहिए, गर्ल्स साथ में चाहिए, लेकिन सारे के सारे गर्ल्स ऑब्वियसली डिस्टिंक्ट है, G one, G two, G three, G four and G five. क्योंकि मुझे सब गर्ल्स साथ में चाहिए तो मैं यहां पर क्या करूंगा, इनको एक बंडल में डालूंगा, ठीक है। और पांच बॉयज को कोई दिक्कत नहीं है, है ना, वो तो कहीं पर भी अकेले हैं, है ना, कहीं पर भी रहेंगे, उनको दुख नहीं है। B one, B two, B three, B four and B five. तो अगर मैं यहाँ पे इनको अब एक लाइन में अरेंज करना चाहता हूं तो मेरे पास में एंटिटीज कितनी है, फर्स्ट अरेंजमेंट के लिए एंटिटीज कितनी है, फर्स्ट लेवल ऑफ अरेंजमेंट, ठीक है। पांच तो मेरे पास में लड़के हैं और एक बंडल है, तो मेरे पास में बेसिकली यहां पर छह एंटिटीज है। तो मैं सिक्स फैक्टोरियल में सबसे पहले अरेंजमेंट कर लूंगा। एवरी एंटिटी इज डिस्टिंक्ट, तो यहां पर लॉस वाली फीलिंग हमें बिल्कुल भी नहीं आएगी, डिवाइड किसी से भी करने की जरूरत नहीं है। तो सिक्स फैक्टोरियल आपने क्या किया, यहाँ पे फर्स्ट लेवल ऑफ अरेंजमेंट कर लिया। फिर आपको याद आएगा कि गर्ल्स साथ में होना चाहिए ना, लेकिन कौन सी गर्ल आगे है कौन सी गर्ल पीछे है ये तो नहीं बोला गया, तो इनको आगे पीछे कर सकते हैं। अभी हम अलग अलग केसेस यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं, क्योंकि जब आप यहाँ पे लाइन से खड़ा करोगे सबको तो ऐसा कुछ आपको उनके अराउंड एक डब्बा थोड़ी नजर आएगा, ये तो हमने समझने के लिए डब्बा बनाया, ठीक है। जब हम यहाँ पे लाइन से अरेंज करेंगे तो हम यहाँ पे टोटल टेन स्टूडेंट्स खड़े हुए नजर आएंगे, ठीक है। अब उसके अंदर ये जी टू जी थ्री आगे पीछे अगर कर दूं तो आपको क्या दिखाएगा, तब भी केस मैच हो रहा है दिखाई देगा ना, ठीक है। तो वही हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं कि अभी इंटरनल अरेंजमेंट्स भी तो हो सकते हैं, पहले पांच बच्चों में भी तो यहाँ पे अरेंजमेंट्स हो सकते हैं, तो वो कैसा होगा, फाइव फैक्टोरियल बेस में होगा, और बस यही आपका एन का वैल्यू है।
यही आपका बेसिकली n का वैल्यू है। Now let us discuss m। M is interesting, m is very interesting, ठीक है। M में क्या बोला है उसने, let m be the number of ways in which 5 boys and 5 girls can stand in a queue in such a way that exactly 4 girls stand consecutively. ये वही सवाल है क्या जो मैंने आपको अभी यहाँ पे क्लास इलस्ट्रेशन में कराया, जहां पर एग्जैक्टली 2 गर्ल्स साथ में होना चाहिए थी। वो क्या बोल रहा है, एग्जैक्टली 5 में से 4 ही गर्ल्स साथ में होना चाहिए। अब साथ में होना चाहिए इसलिए बंडल, और जो पांचवी है वो अलग होना चाहिए इसलिए गैप मेथड। दोनों ही हमें यहाँ पे इस्तेमाल करने की जरूरत पड़ेगी। तो हम यहाँ पर पहले क्या सोचेंगे कि यार बंडल बनेगा किस तरीके से, बंडल बनेगा कैसे। अभी तो मेरे पास में 5 गर्ल्स हैं, लेकिन मैं 4 का ही यहाँ पर जो है, अ, बंडल क्रिएट करना चाहता हूं, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, पहले मैं 5 में से 4 गर्ल्स को सिलेक्ट करूंगा। हमने बंडल का क्रिएशन कंप्लीट कर लिया। अब एक गर्ल अलग है और 4 गर्ल्स एक बंडल के अंदर है, है ना। विजुलाइज हो गया, लिखने की जरूरत तो नहीं है ना अलग से। आप यहां पर बेसिकली बीच में एक सेपरेटर इमेजिन कर लो, ठीक है। ऑलराइट, तो ये हमने क्रिएट कर लिया, बेसिकली सेपरेशन क्रिएट कर लिया हमने। 4 गर्ल्स अब एक बंडल में है और जी फाइव अब यहाँ पे अकेली हो गई है, फाइव सी फोर। उसके बाद क्या, आ, उसके बाद हम यहाँ पर नोटिस करते हैं कि अगर अब गर्ल्स को अरेंज करने में दिक्कत है तो हमने पहले बॉयज को बैठा देना चाहिए। अगर गर्ल्स को है ना साथ में नहीं रखना है, जब भी गैप मेथड का इस्तेमाल करने की मौ-, नौबत आएगी तो हम यहां पर क्या करेंगे, जिनको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं ना उनको पहले बैठाएंगे। तो इसमें किसको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है, बॉयज को बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो बॉयज सबसे पहले बैठेंगे यहाँ पे, कितने तरीके से बैठेंगे, 5 फैक्टोरियल वेज में बैठेंगे। यस, अब बॉयज अगर 5 फैक्टोरियल वेज में बैठ गए हैं तो उनके लिए आप यहाँ पे गैप्स कितने तरीके से क्रिएट करोगे, 5 लोगों में गैप कितने बनते हैं, टोटल आपके इसमें 6 गैप्स बनते हैं। अब तो याद होगा ना, बनाने की जरूरत नहीं अलग से यार, है ना। फाइनल क्वेश्चन यहाँ पर हम कर रहे हैं अगर इस आइडिया पे, तो हम यहाँ पे एडवांस क्वेश्चन कर रहे हैं तो हम यहाँ पे ऐसे लिखेंगे, है ना, अलग से यहाँ पे जो है कुछ लिखने की जरूरत हमें पढ़ना नहीं चाहिए। हम यहाँ पे गैप्स का सिलेक्शन करेंगे, लेकिन, अ, 6 जो अवेलेबल गैप्स हैं 5 बॉयज की वजह से जो 6 अलग अलग गैप्स आपको यहाँ पर नजर आएंगे, उसमें से 2 आप सिलेक्ट करना चाहोगे क्योंकि आपके इसमें 2 ही एंटिटीज हैं। एक एंटिटी है बंडल जिसके अंदर 4 गर्ल्स हैं और एक एंटिटी है सिंगल गर्ल वाली, ठीक है। तो 6 में से 2 मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूंगा गैप्स। लेकिन अब कौन से गैप में क्या गया, एक सिंगल गर्ल गई या बंडल गया, उससे फर्क पड़ेगा? यस, मतलब हम उनको भी अरेंज करना चाहेंगे फर्दर, सो 2 फैक्टोरियल वेज में आप उनको अरेंज करोगे। लेकिन अब एक ये जो बंडल है ये कहीं तो गया है, किसी एक गैप में गया है, लेकिन वहां जाने के बाद क्या बंडल के अंदर आप फर्दर अरेंजमेंट्स कर सकते हो? यस, आप फर्दर अरेंजमेंट्स 4 फैक्टोरियल वेज में कर सकते हो। बहुत सारी टर्म्स लिखी है, एक ही स्टेप लिखा है, लेकिन क्या सारी स्टेप्स क्लियर है सारे बच्चों को? अब आपको यहां पर करना क्या है, आपको m अपॉन एन कैलकुलेट करके बताना है, ठीक है। तो कैलकुलेट करो और देखो कितना आंसर आएगा, m अपॉन एन, ठीक है।
सो एम का जो वैल्यू है उसके अंदर आपको क्या क्या दिखाई दे रहा है, आपको फाइव सी फोर का वैल्यू फाइव नजर आ रहा है, उसके बाद में आपके उसमें फाइव फैक्टोरियल है, उसके बाद में आपके पास में यहाँ पे सिक्स सी टू है which can be written as six into five upon two, ठीक है, and then we have two factorial which is two, and then we also have four factorial, ठीक है। और नीचे कितना है हमारे पास में, नीचे हमारे पास में six factorial and five factorial, six factorial and five factorial. Interesting एक कैलकुलेशन यहाँ पर देखो ध्यान से, आपके पास में ये जो दोनों हैं ये इसके साथ मिलके कितना हो जाएगा, सिक्स फैक्टोरियल हो जाएगा, ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे और ये जो सिक्स फैक्टोरियल बनेगा ये इस सिक्स फैक्टोरियल के साथ में कैंसिल हो जाएगा, फाइव फैक्टोरियल फाइव फैक्टोरियल आपका कैंसिल हो जाएगा और आपका आंसर यहां पर बचेगा मात्र पांच, ठीक है। So five is the answer for this question. M upon N का वैल्यू कितना आएगा, पांच आएगा। ये JEE एडवांस का क्वेश्चन है, जस्ट बिकॉज यहां पर एडवांस लिखा हुआ है doesn't make it advance level question. ये एक ऐसे एग्जाम का क्वेश्चन है जिसका नाम JEE एडवांस्ड है। ये डिफरेंस दिमाग में डालो, JEE एडवांस्ड नाम है उसका, एडवांस्ड लेवल प्रॉब्लम, ऐसा कोई टैग नहीं लगा इसके ऊपर, ठीक है। ये JEE एडवांस जो एक पेपर होता है आपका, एक एग्जाम होती है इंडिया में, काफी रेप्यूटेड एग्जाम है, उस एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था, ठीक है। आप JEE एडवांस को इस नजर से देखना स्टार्ट करो, आपको ज्यादा कंफर्टेबल फीलिंग आएगी, ठीक है। यहाँ पे नाम के साथ में भी काफी दिक्कत होती है, जैसे कि कॉम्प्लेक्स नंबर्स हम यहाँ पे नेक्स्ट स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो बच्चों को कॉम्प्लेक्स नंबर सुनकर ऐसा लगता है यार कुछ तो कॉम्प्लेक्स होगा उसके अंदर, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है। पहले से अगर ये मान लो कि उसके अंदर कुछ कॉम्प्लेक्स है तब तो सारी चीजें आपको कॉम्प्लेक्स ही लगेंगी, ठीक है। Be ready for the idea that you are learning, है ना। हर हर एक चीज तो नहीं है, तो कॉम्प्लेक्स नंबर में कुछ नया आपको पढ़ाऊंगा तो वो तो आपके लिए नया ही, जितना नया ये है उतना ही नया वो भी है, ठीक है। एक ओपन माइंड के साथ में पढ़ने की जरूरत है बस, ठीक है। सो uh, वैसे यहाँ पर जो है JEE एडवांस जस्ट यहाँ पे लिख दिया, इसलिए आप ये नहीं सोचो कि ये एडवांस लेवल का प्रॉब्लम है, ठीक है। ये JEE एडवांस का पीवाईक्यू है बस, सिंपल है, ठीक है। बिल्कुल चिंदी क्वेश्चन है, पांच हमारे यहाँ पर आंसर निकल कर आए हैं, लेकिन हमने जो भी कॉन्सेप्ट यहाँ पर लेक्चर में सीखे हैं बहुत अच्छे तरीके से उसने यूज करवा लिए। उसने यहां पर जो है बंडल मेथड, बहुत प्योर बंडल मेथड का एक क्वेश्चन पूछ लिया, ठीक है, कि बंडल के अंदर भी अरेंजमेंट करते हैं, आपको पता है कि नहीं पता है, ठीक है। उसके बाद में सेकंड में तो इसने मजा ले लिया, मतलब मजा ला दिया इसने यहाँ पे। सेकंड वाले में क्या किया इसने, सेकंड वाले में इसने पहले तो बंडल हमसे क्रिएट करवाया और फिर उसके बाद में गैप मेथड का इस्तेमाल करवाया। यहां से लेके यहां तक जो है गैप मेथड है, ठीक है, कि हम यहाँ पर पहले तो फाइव फैक्टोरियल वेज में बॉयज को बैठाएंगे, फिर छह में से दो गैप का सिलेक्शन करेंगे और उनमें बेसिकली एक बंडल और एक गर्ल, सिंगल गर्ल को अरेंज करेंगे, लेकिन फिर विद इन द बंडल्स भी क्योंकि अरेंजमेंट हो सकते हैं इसलिए एडिशनल फोर फैक्टोरियल, ठीक है। कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है ये, येस और नो।
कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है ये, इसके अंदर ऐसा कुछ डिफिकल्ट तो नहीं था ना यार, बस तो आपको कॉन्फिडेंस आना चाहिए इससे, ठीक है। सो हमारे इसी के साथ में आज का जो आइडिया है वो कंप्लीट होता है, ठीक है। I hope सारे बच्चों को यहाँ पर बात समझ में आ रही, ठीक है। आ, सर इतना सिंपल होता है क्या JEE एडवांस? यस, अगर आपके कॉन्सेप्ट्स और फंडामेंटल्स अगर क्लियर हैं तो JEE एडवांस सिंपल होता है, ठीक है। मतलब JEE एडवांस क्रैक करना सिंपल होता है। क्या JEE एडवांस में टॉप 100 लाना सिंपल है? नहीं, JEE एडवांस में टॉप 100 लाना सिंपल नहीं है, उसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है। आप कर रहे हो उतनी मेहनत, लेकिन सिंपल नहीं है। अगर मैं यहाँ पे ऐसा कुछ बोल दूंगा तो काफी जो है बच्चे उसको गलत नजर से देखने लग जाएंगे, ठीक है। सो I am not saying कि JEE एडवांस में टॉप 100 लाना आसान है, I am saying कि JEE एडवांस को क्रैक करना बहुत आसान है, क्योंकि JEE एडवांस में इस तरह के भी क्वेश्चन हमें मिलते हैं and every JEE advance paper will at least have 50% questions जो आप बहुत आसानी से कर सकते हो। लेकिन आप ये सोचो कि बच्चे 50% भी इसका मतलब नहीं ला पाते हैं। मैं यहां पर देखो दो अलग अलग स्टेटमेंट बोल रहा हूं। JEE एडवांस में कम से कम 50% ऐसे होते हैं क्वेश्चंस जो आप बहुत आसानी से कर सकते हो, ठीक है। This is one statement. JEE advance paper में कम से कम 50% क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आप बहुत आसानी से कर सकते हो, ठीक है। और सेकंड स्टेटमेंट is कि अगर आप 50% पेपर JEE एडवांस का सॉल्व कर लोगे ना, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मतलब सिंपल क्वेश्चंस भी अगर कर लोगे तो सिलेक्शन हो जाएगा। तो क्या JEE एडवांस क्रैक करना सिंपल हो गया ना? JEE एडवांस क्रैक करना सिंपल हो गया क्योंकि 50% पे आपका JEE एडवांस क्रैक हो जाता है। इसका दो मतलब समझो कि आप अगर यहाँ पे मेहनत कर रहे हो, आपने अगर सारे टॉपिक समझे तो आपके लिए तो बहुत ही आसान है। फिर आपको 100% सिलेबस आता है और आपको केवल 50% तक ही पहुंचना है, तो, तो आप पक्के से पहुंच ही जाओगे ना। तो अगर आप यहाँ पे डेडिकेटेड स्टूडेंट हो तो आपके लिए बिल्कुल भी यहाँ पे दिक्कत नहीं है, JEE एडवांस आप क्रैक कर सकते हो। लेकिन अगर 50% पे JEE एडवांस क्रैक हो रहा है, इससे हम समझे क्या कि इंडिया में यहाँ पे 10,000 बच्चे भी ऐसे नहीं हैं जो 50% पेपर सॉल्व करके आ पाते हैं। तो अभी तो 50% वालों को हो जाता है, जबकि पेपर कितने लोग देते हैं? पेपर तो बहुत सारे बच्चे देते हैं, ठीक है। तो आप यहां पर ये देखो कि यार प्रिपरेशन आपकी अगर यहां पे जो है कंप्लीट नहीं हो पा रही है तो यार इंडिया में ऑलमोस्ट हर बच्चे का यही सीन है, और इसलिए तो दिक्कत है। यहां पर बच्चे जो है सिलेबस कंप्लीट नहीं कर पाते हैं, किसी भी टॉपिक को बेस्ट पॉसिबल लेवल पर रेडी नहीं कर पाते हैं, इसलिए तो वो नहीं आ पाते हैं उस 50% वाले, अ, ब्रैकेट के अंदर, ठीक है। आप अगर आ पाओगे तो आपका क्रैक हो जाएगा, ठीक है। तो things are easy, don't worry, ठीक है। कंडीशन 2 समझ में नहीं आई? कंडीशन 2 आपकी जो है काफी इंटरेस्टिंग है। यहां पर जो है आपको वही वाले क्लास इलस्ट्रेशन का एक बड़ा वर्जन सॉल्व करना था, ठीक है। यहां पर जैसे कि हमने बोला था कि आपको दो गर्ल्स को साथ में रखना है, तो पहले तो आपने यहाँ पर डिसाइड किया कि कौन सी दो गर्ल्स को साथ में रखना है, ठीक है। वैसे यहाँ पर था कि आपको चार गर्ल्स को साथ में रखना है, है ना, एग्जैक्टली भी यहाँ पे बोला गया था, तो एग्जैक्टली चार गर्ल्स साथ में है, इसका मतलब क्या है, पांचवी उसके साथ में नहीं आ सकती, ठीक है। अ, आपको यहाँ पर यह समझना पड़ेगा कि पांचवी को सेपरेट करना जरूरी भी है, चार को साथ में रखना अगर जरूरी है तो पांचवी को सेपरेट करना भी जरूरी है। जब यहां पे exactly four girls stand consecutively बोला गया है तो इसके अंदर दोनों इंप्लीकेशंस है। तो चार को क्योंकि साथ में रखना जरूरी है इसलिए बंडल करना जरूरी है, और पांचवी को अलग रखना भी जरूरी है, नहीं तो पांचों साथ में आ जाएंगे तो आपका केस फॉल्स हो जाएगा, इसलिए गैप मेथड भी जरूरी है, ठीक है। So whatever we are doing here is basically the idea of gap method, ठीक है, कि आपने पहले यहां पे पहले तो बॉयज को बैठा दिया, फिर आपने गैप सिलेक्ट किए, फिर आपने गैप में अरेंज किया, ठीक है। ये क्या है, ये बॉयज, बॉयज को सिलेक्ट किया, बॉयज को अरेंज किया, सॉरी सिलेक्ट नहीं किया, अरेंज किया, बॉयज का अरेंजमेंट है। ये क्या है, ये गैप्स का सिलेक्शन है, ये गैप्स का सिलेक्शन है। उन बॉयज को बैठाने के बाद में जो गैप्स क्रिएट हुए उनमें से आपने दो गैप्स को सिलेक्ट किया, ठीक है। ये basically arrangement inside the gaps है, ठीक है, विद इन द गैप्स, या फिर ऐसे लिखते हैं arrangements, arrangements in the gaps, ठीक है। दो गैप्स हैं, दो एंटिटीज हैं, कितने तरीके से अरेंज किए जा सकते हैं, टू फैक्टोरियल वेज में अरेंज किए जा सकते हैं। अब ये जो मैंने ब्रैकेट लगाया ये बेसिकली आपका कौन सा ब्रैकेट है, ये आपका गैप मेथड का वाला ब्रैकेट है। लेकिन ये जो है और उसके साथ में ये जो लास्ट वाला टर्म है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, आपने पहले यहाँ पे बंडल क्रिएट किया और बंडल के अंदर आपने अरेंज किया। इसके अंदर दोनों आइडियाज हैं। क्वेश्चन अच्छा है लेकिन क्या मुश्किल कहा जाएगा इसको? नहीं, I can not call it a difficult question नहीं यार। अगर आपको हर एक स्टेप बिल्कुल क्लास इलस्ट्रेशन से मैच होती हुई नजर आ रही है तो आप इसको डिफिकल्ट कैसे बोल सकते हैं? क्योंकि डिफिकल्ट तो वो होता है जो अननोन है, डिफिकल्ट वो होता है जो अननोन है। आपको यहां पर जो है पहले अगर ये मेहनत करनी पड़ती कि आप क्वेश्चन समझते, खुद से केसेस बनाते, तो तो ये क्वेश्चन मैं डिफिकल्ट मान सकता था, ठीक है। एंड ऐसा नहीं है कि ऐसे क्वेश्चन नहीं आते, ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं, लेकिन वो बाद में करेंगे। अभी आपको एटलीस्ट ये तो लगना चाहिए कि आपकी अगर किस्मत अच्छी है तो एक पर्टिकुलर टॉपिक को आप यहाँ पे इतने आसानी से भी क्रैक कर सकते हो, ठीक है। Alright, you are confident because of Unacademy JEE team, okay, thank you very much Pawan, we are very happy to help you, ठीक है। You are in class tenth and you are already using JEE Live Daily. तो श्री श्रीजेश आपने तो यहाँ पे आज बहुत सारे आंसर दिए हैं, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है फिर तो मुझे सुन के कि आप क्लास टेंथ में इतने आंसर दे पा रहे हो, है ना। तो आप फोड़ दोगे फिर तो दो साल बाद, ठीक है। Alright, shout out for hundred NDA, hundred NDA, shout out for NDA, okay. NDA aspirants are also here. अच्छा, अनुराग is saying कि वो एनडीए एस्पिरेंट है। I I I think that is what you want to say. Okay, alright, चलो तो आज का सेशन यहाँ पर बच्चों हम एंड कर रहे हैं। Thank you very much for the session, for attending the session. आज संडे था लेकिन आप लोगों ने यहाँ पे टाइम निकाला, काफी अच्छा लगा। आप यहाँ पे बच्चों live daily dot M E slash JEE वाले लिंक को भी ओपन करके देख सकते हैं। फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स का पूरा सिलेबस यहाँ पर आपके इसमें अवेलेबल है। एंड uh, आप यहाँ पर जो है सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के ऊपर भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हमारे साथ साथ यहाँ पर इंडिया के और भी टॉप एजुकेटर्स आपको मिलेंगे। आपको यहाँ पर जो है जो रिजल्ट्स हैं एक तरीके से कॉन्फिडेंस भी देते हैं कि सिस्टम कितना अमेजिंग है। और साथ साथ आप यहाँ पर जो है अगर ऐप के थ्रू डाउनलोड ऐप डाउनलोड करके अगर पढ़ना चाहते हो वो भी पॉसिबल है, आप डायरेक्टली वेबसाइट के ऊपर पढ़ना चाहते हो वो भी पॉसिबल है। एक सिंगल आईडी और एक सिंगल सब्सक्रिप्शन के साथ में आप यहाँ पर मल्टीपल बैचेस मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स पे, मतलब mobile platform and web platform दोनों पे ही देख सकते हैं, ठीक है। इंस्टॉल कर लो यहाँ पर अनअकैडमी का app. Even if you are going to wait for the subscription, don't worry, आप यहाँ पे पहले जो यहाँ पर फ्री क्लासेस हैं और जो फ्री टेस्ट सीरीज हैं, जो फ्री प्रैक्टिस सेशंस हैं, उनको अटेंड करना स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। इसलिए ऐप तो सारे बच्चों के पास में होना ही चाहिए। एंड then आप यहाँ पे जब सब्सक्रिप्शन लेना चाहोगे तो आपके पास में यहाँ पे प्लस और आइकॉनिक दोनों ही अमेजिंग ऑफरिंग्स हैं। आइकॉनिक में आपको यहाँ पर जो है पर्सनल कोच मिलता है, स्टडी प्लानर मिलता है, तो it makes it even better. आपको यहाँ पे गाइडेंस की कोई कमी नहीं होती। And then you need to decide the duration as well. And SAMEERLIVE के साथ में आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी मिलेगा। मुझे पता चलेगा कि आप सारे मेरे स्टूडेंट ऑलरेडी रह चुके हैं, लेकिन एंटायर इकोसिस्टम को यहाँ पे यूज करने के लिए, अपने परफॉर्मेंस को फर्दर इंप्रूव करने के लिए, एक डायरेक्शन के लिए आप यहाँ पे सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म ज्वाइन कर रहे हो, ठीक है। एंड I guess यहाँ पर प्राइस भी थोड़ा सा चेंज हो रहा है, आप सारे बच्चे एक बार देख लेना, नहीं तो ऐसा ना हो जाए कि आप ही बोलो कि सर आपको पता था कि चेंज हो रहा है तो आपने बताया क्यों नहीं, ठीक है। तो यार देखो मैंने अपने साइड से बता दिया है, ठीक है, कब चेंज हो रहा है ये देख लेना एक बार। I guess first is the date, एक बार चेक कर लेना। uh, कहीं किसी स्लाइड में तो मैंने देखा था, बट I don't think कि इस स्लाइड में कहीं डेट लिखा है। ओके, तो इट्स बिट कंफ्यूजिंग, लेकिन यहाँ पे चेंज ऐसा कुछ होने वाला है, है ना, वो तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, ठीक है। Alright, and the batches are starting off, है ना, कई सारे यहाँ पे 2023, 2022 वाले बैचेस uh, जो है अभी रिसेंटली स्टार्ट होने वाले हैं। uh, तो यहाँ पर अच्छी बात यह है कि क्योंकि कई सारे एजुकेटर्स हैं, सो कई सारे एजुकेटर्स यहाँ पर जो है अलग अलग टाइम पे बच्चों के नीड के हिसाब से बैचेस लॉन्च करते हैं एंड फिर वो बेसिकली बच्चे उन जो है कोर्सेज में ऐड हो सकते हैं। अगर आप चाहते हो कि आप पहले से जो चल रही बैच उसमें ज्वाइन कर लो तो भी यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप जब भी यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेते हो, है ना, तो उसके पहले जो कुछ हो चुका है और उस टाइम पे जो हो रहा है और उसके बाद में जो कुछ होने वाला है, you are eligible for everything, you are eligible for everything. ऐसे नहीं कि यहाँ पर जो है, जैसे कि व्हाट्सएप में शायद ऐसा होता है, व्हाट्सएप में जब हम यहाँ पे किसी ग्रुप को ज्वाइन करते हैं, ठीक है, तो अगर वो पुराना ग्रुप है और उस ग्रुप में पहले से ही वहां पे अगर कुछ कन्वर्सेशंस हो चुकी हैं तो मुझे शायद वो कन्वर्सेशन देखने के लिए नहीं मिलती है। If I am right, I guess that is how it happens on WhatsApp, ठीक है, कि अगर उस ग्रुप में पहले से कुछ कन्वर्सेशन चल रही थी, मुझे पता नहीं चलेगा कि क्या चल रही थी, मैं तो अभी अभी ऐड हुआ हूँ। वैसा ही सिनेरियो यहाँ पे आप इमेजिन करें तो गड़बड़ है। आप यहाँ पे जब सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म ज्वाइन करोगे, आप अगर अभी सितंबर में ज्वाइन करोगे तो भाई अप्रैल से जो यहाँ पे पढ़ाया गया है वो भी आप देख सकते हो, obviously that is also your your course material, है ना। उसको आप जो है ऐसा मत सोचना कि वो नहीं देखने के लिए मिलेगा जो अभी पहले नहीं हुआ था। और जो आगे आने वाला है, जो कोर्स अभी तक नहीं आया है, जैसे हम यहाँ पे जो है रिवीजन के लिए रैंक बूस्टर कोर्स लॉन्च करेंगे, ठीक है, या फिर फाइनल लैब लॉन्च करेंगे, है ना, कुछ अगर मैं दूसरे कोर्सेज भी लॉन्च करूंगा, you are already eligible for those courses as well, है ना। तो ये बढ़िया चीज़ है यार इसके अंदर कि आपको फ्रीडम पूरी तरह से मिलते हैं। आप यहाँ पे कॉम्बैट के लिए भी, है ना, अपीयर हो सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा एग्जाम है और आपको स्कॉलरशिप भी मिलती है। एंड बस आज का सेशन यहीं रोकते हैं। आपको यहाँ पर जो है apart from the academic idea मैंने बाकी सारी चीज़ें भी बता दी हैं। So that's it for the day. काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी यहाँ पर जो है एक दिन सक्सेसफुल हो गया ऐसा फील होता है, है ना, आप सबसे यहाँ पर मिलकर और आपको पढ़ाकर, ठीक है। एंड संडे है आज, इसलिए ऐसा कह रहा हूँ, है ना। यूजुअली तो हम यहाँ पे वीकडे में मिलते हैं, बट आज यहाँ पे वीकेंड पे ही मिलने का मौका हमें मिला है, ठीक है। चलो, great to see you all, bye bye बच्चों, टेक केयर, गुड नाइट।